ठीक है, डिमांड एंड रिकवरी आते हैं इस चैप्टर में। ओके, ये भी चार्ट बहुत अच्छा चार्ट है। हम्म। इस चैप्टर में मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ, इस चैप्टर में सेक्शन 73, सेक्शन 74 जो यहाँ पे शो कॉज नोटिस से रिलेटेड है, एक सेक्शन 76 जहाँ एक्सेस कलेक्शन ऑफ टैक्स होता है, और फिर 75 से लेके आगे के सेक्शन हम डिस्कस करेंगे। डन। तो अब देखो बेटा, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सेक्शन 73 और 74 की, तो एक तरह से डिमांड नोटिस बिफोर डिमांड है और फिर डिमांड ऑर्डर कैसे इशू होगी और बाद में हम रिकवरी की बात करेंगे। ठीक है, 74 और 73 की एक्शन कब ली जाती है, सबसे पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो, एक सेक्शन 61 से आती है, एक ऑडिट से आता है और एक डायरेक्ट भी हो सकती है। मतलब सेक्शन 61 में स्क्रूटिनी हुई और स्क्रूटिनी के बाद यहाँ पे 73 या 74 का प्रोसीडिंग इनिशिएट कर दिया, या फिर ऑडिट में डिपार्टमेंटल ऑडिट हुआ, या फिर यहाँ पे स्पेशल ऑडिट हुआ, डिस्क्रिपेंसीज पता चली और इन दोनों में से फिर आगे प्रोसीडिंग 73 74 में चालू किया, या फिर डायरेक्ट ओके जब भी शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट पता चला तो वो 74 में एक्शन लिया। तो अब हम आ जाते हैं 73 74 में। जब मैं नेक्स्ट चैप्टर पढ़ाऊंगा ऑफेंस एंड पनिशमेंट, तो मैं सेक्शन 122 की भी एक्शन आपको आगे और थोड़ा क्लियरली समझाऊंगा, पर अभी 73 74 की ये एक्शन समझ लो। ठीक है, तो 73 74 का एक्शन कब लिया जा सकता है? चार ऐसी केसेस है जहाँ 73 74 का एक्शन होता है। पहला पहला वो कहते हैं नॉन पेमेंट ऑफ टैक्स, दूसरा short payment of tax, erroneous refund और रॉन्ग अवेलमेंट ऑफ आईटीसी। यानी जीएसटी में किसी भी टैक्सेबल पर्सन से रिलेटेड, किसी भी टैक्सेबल पर्सन से रिलेटेड ओके, ये अगर चार बातें पता चलती है, ओके, स्पेशली इसमें रजिस्टर्ड पर्सन ही होता है, ओके, लेकिन यहाँ पे उन्होंने रजिस्टर्ड पर्सन ऐसा वर्ड यूज नहीं किया है, तो किसी भी टैक्सेबल पर्सन से related non payment of tax पता चलता है ड्यूरिंग स्क्रूटिनी, ड्यूरिंग ऑडिट या डायरेक्टली भी पता चल जाता है, short payment of tax, erroneous refund और रॉन्ग अवेलमेंट और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी, तो फिर 73 74 की प्रोसीडिंग उस बंदे के अगेंस्ट में यहाँ पे ली जाएगी। थोड़ा एक एक वर्ड को समझ लेते हैं। कौन सा पहला देख लेते हैं, non payment of tax. Non payment of tax की दो सिचुएशन हो सकती है। एक, जब आपने किसी को सप्लाई किया तो आपने यहाँ पे एग्जाम में सप्लाई कर दिया, कस्टमर को भी एग्जाम या नील रेट में आपने सप्लाई कर दिया, बाद में पता चला कि वो एग्जाम था ही नहीं, तो यहाँ आपने गवर्नमेंट को नहीं दिया। तो यहाँ देखो सिचुएशन को समझना, आपने गवर्नमेंट को भी नहीं दिया और आपने कस्टमर से भी नहीं लिया। सिचुएशन, क्योंकि इनवॉइस में तो आपने एग्जाम और नील रेट दिया है, तो पहली सिचुएशन ना आपने कस्टमर से लिया ना आपने गवर्नमेंट को दिया, पर बाद में पता चला कि ये तो गड़बड़ हो गई यार, ओके मैंने इसको एग्जाम मान लिया था, इसको नील रेट मान लिया था, ओके लेकिन यहाँ तो गड़बड़ होगी, तो वो सिचुएशन में ये जो है नॉन पेमेंट ऑफ टैक्स हुआ, ठीक है, कि आपने कोई टैक्स नहीं दिया। दूसरा है, यहाँ दूसरी केस क्या आ सकती है नॉन पेमेंट की, आपने कस्टमर से तो ले लिए, कस्टमर से लिए पर गवर्नमेंट को नहीं दिया, वो भी एक नॉन पेमेंट ऑफ टैक्स का केस है, कस्टमर से लिया पर गवर्नमेंट को नहीं दिए। Second, short payment of tax. अब शॉर्ट पेमेंट ऑफ टैक्स यानी क्या, आपने इसकी एक केस ये हो सकती है कि कस, कस्टमर को आपने जो है कम रेट लगा दिया, आपका सप्लाई 18% का था, आपने 12% लगा दिया, शॉर्ट कर दिया, तो कस्टमर से भी कम लिए और गवर्नमेंट को भी कम दिए, वैल्यू कम बता दी, कस्टमर से भी कम लिया और गवर्नमेंट को भी कम दिया, ये एक केस है शॉर्ट पेमेंट का। या फिर शॉर्ट पेमेंट का दूसरा केस, दूसरा केस है ना, आपने अपने सप्लाई में पूरा टैक्स लिया पर गवर्नमेंट को पैसा नहीं था, ओके पैसा नहीं था तो गवर्नमेंट को शॉर्ट पे किया उस मंथ में, तो वो भी शॉर्ट पेमेंट का टैक्स है। Okay next, third, erroneous refund. ये रिफंड चैप्टर में मैं आपको पढ़ा होगा, तो जहां जहां भी केसेस है रिफंड की, जो रिफंड चैप्टर में हम देखेंगे, उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस देने पड़ते हैं और कुछ कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ती हैं, जैसे जीरो रेटेड सप्लाई है, जैसे इन्वर्टेड टैक्स स्ट्रक्चर है, एक्सपोर्ट के आईजीएसटी के रिफंड है, कैश लेजर के रिफंड है, और बहुत सारे रिफंड के, टूरिस्ट को रिफंड है। तो आपने गलत डॉक्यूमेंट देखे, ओके, बहुत सी जगह डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट भी लगता है। डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट मतलब आपने पास ऑन कर दिया तो आपको रिफंड नहीं मिलता है, लेकिन बहुत सी बार गलत डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करके आपने रिफंड ले लिया और बाद में पता चलता है कि ये तो गलत डॉक्यूमेंट से रिफंड लिए गए, तो रिफंड जो दिया गया वो इरोनियस हो गया यार, तो वापस लेना पड़ेगा उस बंदे से, तो नोटिस आएगी 73 74 की। और आईटीसी के केसेस दोनों भी, अवेलमेंट और यूटिलाइजेशन, आपने गलत ढंग से अवेल किया, सेक्शन 16 में गुड्स ना आते हुए भी आपने आईटीसी ले लिया, इनवॉइस ना आते हुए भी आईटीसी ले लिया, सप्लायर ने पेमेंट नहीं किया तो भी आईटीसी ले लिया, नॉन रिपोर्टेड इनवॉइस का आपने पूरा आईटीसी ले लिया, रॉन्गली अवेलमेंट हुआ, यानी कोई ना कोई कंडीशंस आपने फुलफिल नहीं की, ब्लॉक क्रेडिट के आईटीसी ले लिए, एग्जाम के आईटीसी ले लिए, ओके, तो यहाँ पे या गलत यूटिलाइज्ड किए गए आईटीसी, तो वो सिचुएशन में 73 74 की केसेस आ सकती है। तो ख्याल रहे, ये लर्न करके जाना, non payment of tax, short payment of tax, erroneous refund, wrongly availment और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी। इसमें आपके अगेंस्ट में दो प्रोसीडिंग होगी, एक सेक्शन 73 की प्रोसीडिंग और एक सेक्शन 74 की प्रोसीडिंग। अब देखो बेटा, सेक्शन 73 की प्रोसीडिंग क्या कहती है, cases other than fraud, wilful misstatement और सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स। मतलब कभी कभी बाय मिस्टेक चीजें हो जाती है, ओके भाई कहां मैंने शॉर्ट पेमेंट किया, नॉट पेमेंट किया, पर मेरा कोई इंटेंशन नहीं था इसमें शॉर्ट पेमेंट नॉन पेमेंट का, मेरा मिस इंटरप्रिटेशन था, या फिर यहाँ पे ओके ये मिस्टेकनली हो गया, ओके बोनाफाइड इंटेंशन जिसको कहते हैं, इंटेंशन गलत नहीं था पर शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट हो गया। और एक मालाफाइड इंटेंशन जो क्लियरली पता चलता है फ्रॉड है, विलफुल मिसस्टेटमेंट है या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स है। अब देखो यहाँ पे मैं आगे बढ़ने के पहले फटाफट आपको एक मेरे हॉस्टल की केस पढ़, पढ़, बताना चाहूंगा, तो आपको मजा आएगा और फिर डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। ओके, 2003 की बात है, हम हॉस्टल में रहते हैं और रियल केस थी, 2003 की बात है। तो हमारे हॉस्टल में एक बंदा था जिसको कोई पसंद नहीं करता था और बड़ा कंजूस बंदा था, ओके, हर चीज़ में अपना फ़ायदा देखता था, बहुत ही सेल्फिश था। लेकिन अब हॉस्टल में था, साथ साथ में था, तो कभी निभाना भी पड़ता था। ओके, आपको भी ऐसा फील आया होगा जब आप हॉस्टल में रहते हो। तो क्या होता था कि जब संडे इवनिंग में हम बाहर, क्योंकि मेज़ बंद होती थी तो बाहर खाना खाने जाते थे, तो एक दिन ऐसे ही हम ग्रुप में ओके 10-12 जो हमारे अच्छे क्लोज फ्रेंड थे, हम बाहर खाना खाने निकले, तो वो भी बंदा है, मैं भी चलता हूँ। अब किसी की इच्छा नहीं थी कि वो बंदे को साथ में जाने की, लेकिन अब क्या करें, जाना तो पड़ेगा। तो वो जो बंदा आया, ओके, तो यहाँ पे चलो भाई ठीक है, सबको पता था कि ये कुछ ना कुछ टाइम पे कंजूसी करेगा, सेल्फिश बनेगा, ओके, पर चल ठीक है, ओके। तो यहाँ पे उसको लेके गए, ओके, यहाँ पे उसको लेके गए, यहाँ पे नेक्स्ट। अब जाने के बाद जब हम सब खाना खा, खा रहे थे होटल में, तो तब ये होता था क्योंकि सबको घर से लिमिटेड पैसा आता था, तो तब मुझे याद है, मुझे मेरे घर से तब कुछ यहाँ पे 2000 रुपये आते थे, आ, और 2000 में मुझे सब मेस भी सब कुछ सब कुछ, ओके, और आ, बाइक भी मेंटेन करना और बाइक के साथ जो पीछे बैठते हैं उनको भी मेंटेन करना है, ठीक है। <laughs> यहाँ पे 2000 रुपये आते थे। तो ऐसे सिचुएशन में <laughs> यहाँ पे तो हम जब होटल में बैठे थे तो टी टी एम एम कर रहे, टी टी एम एम मतलब तू तेरा मैं मेरा, सब शेयरिंग कर रहे हैं यहाँ पे, ओके। तो जब शेयरिंग जो है कर, कर रहे थे तो वो बंदा, अब हमें पता, सबको डाउट था कि वो बंदा टाइम पे कुछ करेगा, टाइम पे कुछ करेगा। अब वो बंदा क्या, जब उसका शेयरिंग की बात है तो उसने कहा अरे यार आज मैं वॉलेट ही भूल गया, बस ऐसा ऐसा कर रहा है, मैं वॉलेट ही भूल गया, ओके। तो हमको सब एक में की तरफ देखने लगे कि यार ये पता ही था ये टाइम पे ऐसा कुछ करेगा, ओके, तो ये इसने वॉलेट ही नहीं लाया, तो चलो ठीक है, अब हमने उसका कॉन्ट्रीब्यूशन दे दिया। फिर वो बाहर निकले, बाहर निकले तो हमको डाउट ही था कि ये जो है ये पैसा नहीं दे रहा है पर क्लियर ये फ्रॉड कर रहा है, इसको पता है कि इसके पास पैसा है लेकिन फ्रॉड कर रहा है, कंप्लीट मैलाफाइड इंटेंशन है। फ्रॉड का मतलब ही होता है कि आपको पता था उसके बाद में भी आपने टैक्स इवेजन किया, उसने पेमेंट नहीं किया। तो मुझे, मैं पर्सनली कहता हूँ, मुझे डाउट है कि यार ये कुछ तो कर रहा है। तो क्या हुआ, हम सब निकल गए और वो अकेला गया और उसने कहा कि अरे यार थोड़ा काम है, ओके मैं मेडिकल में जा रहा हूँ, थोड़ा काम है यहाँ पे, मैं ठीक है। फिर जैसे ही वो आगे गया हम उसके पीछे गए और उसके पीछे गए तो वो बाजू में एक आइसक्रीम की शॉप थी, तो वो आइसक्रीम शॉप में गया और वो आइसक्रीम शॉप से आइसक्रीम लिया उसने, हम पीछे खड़े थे, और अपने बैग से उसने वॉलेट निकाला और वहां पेमेंट करके आइसक्रीम खा रहा। और बॉस सच में बताओ, यहाँ पे जैसे ही हम वो पीछे टर्न हुआ ना, दिया एक खींच के, ये क्लियर, जब उसको पता था कि उसके पास पैसा है, पेमेंट नहीं किया, मतलब फ्रॉड है, विलफुल, जिसमें क्लियर विलफुल मिसस्टेटमेंट है या सपरेशन है, उसको हम फ्रॉड कहेंगे, ओके। पर कभी कभी क्या होगा, अब सवाल यह है कि सर लव मैरिज की है क्या आपने? आ, <laughs> अब मैरिज तो मेरी अरेंज मैरिज ही हुई बेटा, लेकिन आ, यहाँ पे चेंज कर करके <laughs> जाने दो, ओके। तो यहाँ आखिरी में सेटल हुआ अरेंज मैरिज पे, <laughs> ठीक है। सो, ऐसे बहुत सारे प्यार भी हुए, ब्रेकअप भी हुए और आखिरी में ओके अरेंज मैरिज पे हुआ। तो चलिए आ जाइए। तो अब नालायक पढ़ना, ओके, क्या इंटरेस्ट आ रहा है मेरी लव स्टोरी में। <laughs> चलिए चलिए तो अब आ, हम कहाँ थे यार, पुरानी बातें याद मत दिला, कंसेप्ट पे आ जाना। <laughs> अब आपके बारे में जानने में अच्छा लगता है। सत्रह साल हो गए भाई, ओके, शादी होने को तेरह साल हो गए, अब क्या जान, चौदह साल हो गए शादी होने को, अब तो मत, अभी तो मेरे को शांति की जिंदगी जीने दे, ओके, क्यों पुराने मुर्दे <laughs> निकाल रहा है। चलिए आ जाइए हमारे डिस्कशन पे। आ, लेकिन यस, मैं ए, अब बात निकली इसलिए कह देता हूँ, हर लाइफ के मोमेंट पे जो चीज़ ज़रूरी है, आ, हाँ वो एक एज होती है जहाँ यस हमारी एनर्जी, हमारी कॉन्फिडेंस, हमारा जज्बा, और वो टाइम पे आपने वो रियली एंजॉय करना चाहिए, वो रियली एंजॉय करना चाहिए बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सीरियसली चीज़ों को लेके। कहीं ऐसा ना हो जाए कि दस पंद्रह साल बाद आपको ऐसा लगे कि यार वो एक टाइम था जो चले गया। इसलिए आपको अपनी फाइनेंशियल लाइफ भी स्टेबल करना है ये कोर्स करके, और साथ साथ में जो भी चीज़ें आपको करनी है वो एक सीरियस मोड में करना है। सीरियस मोड में मतलब मैं ये कहूँ कि आ, कोई फालतू या टाइम पास नहीं, जो भी करो अच्छे से करो, सीरियसली करो, मज़ा आएगा लाइफ में, ठीक है। <laughs> अच्छा ये चलो टाइम पास करने लग गए तुम। सर पेट्रोल अब घुमाना मुश्किल हो गया है, पेट्रोल सौ रुपये पर लीटर हो गया है, आपके टाइम यहाँ पे thirty thirty five rupees forty rupees litre था। <laughs> चलिए ना आते हैं हमारे डिस्कशन पे। आ, तो अब यहाँ पे अदर देन फ्रॉड का केस है नहीं क्या, चलो फटाफट लेते हैं यहाँ पे और इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। अदर देन फ्रॉड का केस ऐसा है बेटा कि आ, ऐसा समझ लो कोई अच्छा फ्रेंड है जो बहुत सी बार आपके बिल भी दे देता है, ये केस स्टडी लेता हूँ कि बहुत सी बार आपके बिल भी दे देता है, आपके मतलब जब भी होटल में जाओ तो वही पैसा देता है, और एक दिन समझ लो आ, उसने कहा कि यार मैंने वैलेट नहीं लाया, इंटेंशन नहीं है उसका पैसा ना देने का, बहुत सी बार तो आपके दे देता है वो, उसने पैसा नहीं लाया, लेकिन बट उसके यहाँ बैग में वैलेट था और जैसे हमने कंट्रीब्यूट किया थोड़ी देर बाद उसने बैग उठाए, बैग से वैलेट गिर गया। पर ये सबको समझ जाता है कि यार इसका मैलेफाइड इंटेंशन नहीं है, ये तो बंदा ऐसा है कि खुद होके सबके देता है। तो कभी-कभी देखो ऐसा ही एक केस अदर देन फ्रॉड नहीं दिया गया, पर आपने G S T R one में बताया था, आपने रिकॉर्ड में बताया, आपने स्क्रूटिनी में बताया, ओके आपने सब बताया, पर ठीक है ना यार गलती हो गई अकाउंटेंट से या हमारे से मिस हो गया या मैलेफाइड इंटेंशन नहीं था, तो तब जो है सेवेंटी थ्री का केस लगाया जाता है। चलो अब मैं थोड़ा हमारे डिस्कशन पे आता हूँ। सेवेंटी थ्री का केस और सेवेंटी फोर का केस।
73 का केस जो है यहाँ पे आपके अगर आपका short payment, not payment, erroneous refund या फिर रॉन्गली अवेलमेंट और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी होगा तो 73(1 में आपके अगेंस्ट में बेटा ओके नोटिस आएगी। और ये नोटिस जो आएगी ओके नोटिस का टाइम पीरियड क्या होगा, okay 3 months before last date of demand order. ध्यान सुनिएगा, 3 months before last date of demand order मतलब 2 इयर्स 9 मंथ के पीरियड में okay from the date of annual return, due date of annual return से आएगा। इसको समझने की कोशिश करते हैं, थोड़ा एक डायग्राम लेके समझाता हूं। सेक्शन 73(10 जो मैं आपको आगे पढ़ा होगा, 73(10 क्या कहता है, देखिए 73(10 ये कहता है कि समझ लो आपका फाइनेंशियल ईयर है, आपका फाइनेंशियल ईयर है 2021, ओके 2021 आपका फाइनेंशियल ईयर है, तो ये फाइनेंशियल ईयर का एनुअल रिटर्न जाएगा और ये एनुअल रिटर्न जाएगा 31 दिसंबर ओके 21 को। तो जिस दिन आपकी एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट होगी, ओके एनुअल रिटर्न की जो ड्यू डेट होगी वहां से ओके 3 साल में, वहां से 3 इयर्स में अगर कोई ये साल शॉर्ट पेमेंट, नॉन पेमेंट या इरोनियस रिफंड या फिर आईटीसी के कुछ हो जाता है और केस अदर देन फ्रॉड का है, तो ऑफिसर एनुअल रिटर्न की डेट से, यानी आपकी जो एनुअल रिटर्न की डेट से वहां से 3 साल में ओके वो डीओ फाइनल करेगा, डीओ फाइनल करेगा। 3 साल का टाइम पीरियड दिया है, यानी आपकी केस ओपन करके डिमांड ऑर्डर फाइनल करेगा। लेकिन डिमांड ऑर्डर के पहले उसे नोटिस देनी पड़ती है। शो कॉज नोटिस ये बेसिक क्राइटेरिया है। क्यों? क्योंकि any demand order without show cause notice is void ab initio, notice देनी पड़ती है। तो सबसे पहले नोटिस जाती है, तो ये नोटिस का टाइम पीरियड है at least 3 months before. At least 3 months before का मतलब ये हुआ, ध्यान सुनिएगा, एटलीस्ट 3 मंथ्स बिफोर का मतलब ये हुआ कि यहाँ पे दो okay 2 years and 9 months, 2 years and 9 months यानी 31 दिसंबर 2021, तो समझ लो 2022, 2023, 2024, यानी 31 दिसंबर ओके यहाँ पे 31 दिसंबर 2024 तक, ओके 2024 तक आपका जो डीओ जाना चाहिए। तो दिसंबर यानी हम ले सकते हैं कि यहाँ पे 30 सितंबर तक, 30 सितंबर 2024 तक आपकी नोटिस जानी चाहिए। अगर 30 सितंबर 2024 तक नोटिस गई तो फिर ओके ये नोटिस वैलिड नोटिस मानी जाएगी और डीओ जो है यहाँ पे वैलिड डीओ माना जाएगा। ओके तो सुनिए, ये, ये जो है ना ये लास्ट डेट है, ये जो है तो ये लास्ट डेट है। मतलब क्या, आप नोटिस पहले भी दे सकते हो, डीओ पहले भी फाइनल कर सकते हो, यानी नोटिस तो पहले दी, डीओ पहले भी फाइनल कर दिया। ओके वो पहले तो आप कभी भी नोटिस दे दो, पहले कभी भी डीओ फाइनल कर दो, किसी ने रोका नहीं है। भाई ऑफिसर इतने प्रॉम्प्ट हो गए कि फटाफट नोटिस फटाफट डीओ ओके और कंक्लूड कर रहे हैं, केस को ओपन करके कंक्लूड कर रहे हैं। लेकिन, लेकिन आपकी लास्ट डेट ऑफ नोटिस होगी 2 इयर्स 9 मंथ, यानी उसको एग्जाम में लिखा, लिखना at least 3 months before, exam में ऐसा लिखना एटलीस्ट 3 मंथ्स बिफोर, ठीक है, तो वो आपकी लास्ट डेट होगी। आई होप यू अंडरस्टूड मैं जो कहना चाहता हूं।
और यहाँ पे अब सर क्या ऐसा हो सकता है कि मैंने नोटिस सितंबर के बाद दी, मैंने नोटिस यहाँ दे दी सितंबर के बाद, सितंबर के बाद दी और डीओ में थर्टी फर्स्ट दिसंबर के पहले कर रहा हूं, नहीं चलेगा। अगर आपने 30 सितंबर 2024 के बाद नोटिस दे दी तो अब वो नोटिस ही इनवैलिड होगी। अगर नोटिस ही इनवैलिड हो गई तो उसका, सॉरी बेटा एक मिनट में चालू हो जाएगा वापस। हाँ, नोटिस ही इनवैलिड होगी और नोटिस ही इनवैलिड होगी तो फिर डीओ फाइनल ही नहीं हो सकता, डीओ फाइनल ही नहीं हो सकता। अब सर ऐसा हो सकता है कि नोटिस मैंने पहले दे दी, नोटिस मैंने पहले दे दी, पर मैंने डीओ डीओ थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद दिया, नहीं चलेगा। डीओ थर्टी फर्स्ट दिसंबर के बाद नहीं चलेगा। ओके, तो आपकी नोटिस भी एटलीस्ट तीन महीना पहले जानी चाहिए और बाद में आप डीओ थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक फाइनल कर सकते हो। ठीक है, तो इन शॉर्ट वो कहते हैं कि आपने नोटिस यहाँ पे at least three months before issue कर देना चाहिए from the okay last date, last date of demand order, यानी two years nine months from the due date of annual return. नहीं, it doesn't mean gap between DO और नोटिस शुड बी थ्री मंथ्स, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। It doesn't mean gap between okay कि भाई तीन महीने का गैप होना चाहिए, ऐसा नहीं है। ओके, मतलब क्या कि अगर तूने नोटिस पहले दी तो तू दस दिन में डीओ फाइनल कर सकता है। ओके ओके दस दिन में फाइनल करना चाहिए। ये ये गलती से भी मत लेना कि नोटिस और डीओ में तीन महीने का गैप होना चाहिए, नहीं। वो कहते हैं ये नोटिस का लास्ट टाइम पीरियड है, अगर इसके पहले कभी भी नोटिस देते हो तो आप दो दिन में डीओ फाइनल कर सकते हो, डीओ का कोई टाइम नहीं है। लेकिन ओके एटलीस्ट आपने दो महीने नौ महीने दो, दो साल नौ महीने में नोटिस दे देना चाहिए। आई होप यू अंडरस्टूड. ठीक है, ओके, अगर ये केस फ्रॉड का है तो यहाँ पे टाइम पीरियड है, okay at least three months before. जब नोटिस जाएगी तो नोटिस में टैक्स अमाउंट आप बताओ, आप प्रॉपरली बताओ, इंटरेस्ट भी बताओ, अगर कोई पेनल्टी होगी तो पेनल्टी डिक्लेयर करो, स्पेस नोटिस में स्पेसिफाई होनी चाहिए। चलो, अगर आपका case by reason of fraud होगा, यानी आपने फ्रॉड किया होगा, विलफुल मिसस्टेटमेंट और सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स का केस होगा, तो वो सिचुएशन में आपकी नोटिस, ध्यान सुनिएगा, आपकी नोटिस को कहते हैं at least six months before the last date of due, six months before the last date of due. Okay, यानी फोर इयर्स एंड सिक्स मंथ्स। अब मैं आपको बताता हूँ, केस अगर फ्रॉड का है तो आपको पांच साल मिल जाते हैं, यानी डिपार्टमेंट अगर ये प्रूव कर दे कि ये केस फ्रॉड का है तो वो उसके पास पांच साल मिलते हैं फ्रॉम एनुअल रिटर्न की, तब तक वो केस ओपन भी कर सकता है और सेटल भी कर सकता है। फ्रॉड का नहीं होगा तो तीन साल मिलेंगे और फ्रॉड का केस होगा तो पांच साल मिलेंगे। यानी अगर कोई ऐसी पार्टी है, अभी मैं आपको बताता हूँ, दो हजार सत्रह अठारह एग्जाम्पल दो हजार सत्रह अठारह का केस है और कोई वहां पे शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट हुआ होगा सेवनटीन एटीन में, अज्यूम करते हैं उसकी एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर two thousand eighteen, thirty first दिसंबर two thousand eighteen assume करते हैं, वो तो एक्सटेंड होते होते बहुत आगे बढ़ गई थी, लेकिन अज्यूम करते हैं तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर two thousand eighteen, okay eighteen से नाइनटीन एक साल हो गया, 19 से 20 एक साल हो गया, 20 से 21 एक साल हो गया, यानी 31 दिसंबर 2021 तक 3 साल खत्म हो जाएंगे। अब इसके बाद, इसके बाद अगर पता चलता है अरे यार इस बंदे ने 17-18 में कुछ शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट किया 3 साल होने के बाद, तो अब ऑफिसर उसकी केस तभी ओपन कर सकता है अगर ऑफिसर ये प्रूव कर दे कि वो बंदे ने फ्रॉड किया हो या विलफुल मिसस्टेटमेंट किया हो या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स किया हो, तो वो 17-18 की केस ओपन कर सकता है। ओके, 3 साल हो गए, तो अब फ्रॉड का केस प्रूव करने की जिम्मेदारी ऑफिसर पे है। अगर ऑफिसर नहीं प्रूव कर पा रहा है तो अब भगवान भी ओपन नहीं कर सकते वो केस को। जो हुआ हो गया, जो शॉर्ट पेमेंट, अब उसका पैसा रिकवर नहीं होगा। मेरी बात को समझे क्या आप? मेरी बात को समझे क्या? पर इसमें कुछ एजम्पशन लिया है मैंने कि 31 दिसंबर 2018 उसकी एनुअल रिटर्न की डेट थी। अगर वो एक्सटेंड हो गई होगी तो फिर 3 साल भी एक्सटेंड हो जाएंगे, 5 साल भी एक्सटेंड हो जाएंगे। ठीक है, चलिए, तो आ, ये जो है डिमांड ऑर्डर 5 साल में जानी चाहिए, पर उसकी नोटिस 6 मंथ्स बिफोर जाना चाहिए। ओके, 6 मंथ्स बिफोर मतलब ओके, यहाँ पे अगर 31 दिसंबर एक एग्जाम्पल लो, यही एग्जाम्पल ले लेते हैं। यहाँ पे अगर यहाँ से 5 साल लेते हो तो 2021 तो 2026 हो जाएगा, तो 31 दिसंबर 2026 तक डीओ फाइनल होगा, फ्रॉड के केस होगा। उसके 6 महीने पहले, मतलब आप ले लो, हाँ, थर्टीएथ जून, थर्टीएथ जून 2026 तक नोटिस चले जानी चाहिए, शो कॉज नोटिस चले जानी चाहिए। ठीक है, 6 महीने पहले नोटिस जानी चाहिए, नो डाउट। वो जो है ऑफिसर को टैक्स रिकवर करना है तो टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टीज के तहत फ्रॉड की होगी तो 100% पेनल्टी यहाँ पे उन्होंने ऑप्शन रखा गया है। चलिए इस चार्ट को थोड़ा और आगे बढ़ाता हूँ। ये तो दिया कि भाई नोटिस अदर देन फ्रॉड होगा तो कब, और नोटिस अगर फ्रॉड का केस होगा तो कब। अब मैं सेक्शन 73 में आता हूँ। यहाँ पे वॉलंटरी पेमेंट, आप चाहो तो ये नोटिस को रोक सकते हो। 73 खुद कहता है कि केस अदर देन फ्रॉड की है, आप चाहो तो एक नोटिस को रोक सकते हो। नोटिस को रोक देना अच्छी बात होती है बेटा, क्योंकि एक बार अगर नोटिस लग गई मतलब डिपार्टमेंट का ध्यान आपकी तरफ आ गया, और डिपार्टमेंट का ध्यान अगर आपकी तरफ आ गया तो फिर बार बार जब भी कुछ आगे कुछ होगा तो पहले अरे इसके ऊपर पहले नोटिस लगी जा, देख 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 ये वापस कर रहा है क्या ऐसा। ओके, इसलिए नोटिस को रोकना बहुत ज्यादा है, अच्छा है, यानी डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड में आपका नाम क्लीन रहेगा। ठीक है, एक बार आ गया तो फिर आपके ऊपर ध्यान बार बार जाएगा, तो वो आप वॉलेंट्री पेमेंट करके नोटिस को रोक सकते हो। तो जो भी टैक्स और इंटरेस्ट, यानी जो भी शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट हुआ और अभी तक नोटिस नहीं आई है, फटाफट वॉलेंट्री पेमेंट कर दो, उसका टैक्स और इंटरेस्ट आपको पेनल्टी नहीं लगती है। अगर केस अदर देन फ्रॉड की है तो पेनल्टी नहीं लगती है, और वो पे कर दो, बात को खत्म कर दो। अगर आपने फुल पेमेंट कर दिया, ध्यान सुनना ये लाइन, आपने अगर फुल पेमेंट कर दिया पहली नोटिस आने के पहले <coughs> <coughs> सॉरी, और ऑफिसर को इन्फॉर्म कर दिया कि भाई मैंने पेमेंट कर दिया है, तो ऑफिसर आपके अगेंस्ट में कोई नोटिस इशू नहीं करेगा, कोई नोटिस इशू नहीं करेगा, इन्फॉर्म कर दो। और लॉ खुद ही कहता है कि आपने फुल कर दिया और इन्फॉर्म कर दिया तो ऑफिसर कहेगा नहीं नहीं मैं तो नोटिस लगा के ही रहूँगा, नहीं, ओके, वो नोटिस इशू नहीं कर सकता, शैल वर्ड है, shall not issue the notice, ठीक है। लेकिन आपने खुद असेस किया और जो वॉलंटरी पे किया वही शॉर्ट कर दिया भाई, जो वॉलंटरी पेमेंट कर दिया वही शॉर्ट कर दिया, तो फिर नोटिस आएगी आपको। ओके, तो ये था यहाँ पे अदर देन फ्रॉड। सर अगर मैंने फ्रॉड किया है, मैंने किया है सर फ्रॉड, लेकिन मैं वॉलंटरी पे करना चाहता हूँ, ओके, नोटिस आने के पहले मैं क्लियर रखना चाहता हूँ, कोई ओके काला धब्बा अपने शर्ट पे नहीं रखना चाहूँगा, तो ऐसे सिचुएशन में गवर्नमेंट ने ऑप्शन दिया, क्योंकि गवर्नमेंट का ऑब्जेक्ट क्या है, पैसा कलेक्ट करना चाहिए, पैसा पैसा पैसा, ये पैसा बोलता है। ओके मैं तुझे पनिश करके तेरे को जेल में डाल के करूँगा क्या, ओके क्या भजे तलूँगा वहाँ पे, ओके तेरे को जेल में डाल के, चल यार तू, तुझे रियलाइज हो गया ना तूने फ्रॉड किया, चल आ आजा वॉलेंट्री पेमेंट के लिए आजा, नोटिस को रोक दे, नोटिस को रोक दे। तो फ्रॉड भी किया होगा तो भी तू वॉलेंट्री पेमेंट कर सकता है। ओके, और before serving show cause notice, और ये पे कितना करेगा तो टैक्स इंटरेस्ट, और बेटा फ्रॉड किया होगा तो हम तुझे हंड्रेड परसेंट पेनल्टी नहीं मांगेंगे, वैसे तो हंड्रेड परसेंट पेनल्टी आ जाएगी नोटिस आएगी तो, लेकिन ओके अगर तू नोटिस को रोक देता है और हमारी नोटिस के पहले पेमेंट करने के लिए रेडी है और फ्रॉडुलेंट का केस है, मलाफाइड इंटेंशन भी होगा तो भी आ जा और यहाँ पे जस्ट पंद्रह परसेंट का पेनल्टी देके केस को सेटल कर दे। पंद्रह परसेंट का पेनल्टी, ये इंपॉर्टेंट है, हाईलाइट करना, ओके पंद्रह परसेंट का पेनल्टी देके केस को सेटल कर दे। सब सब ठीक चल रहा है ना बेटा, यस और नो? चलो, तो पंद्रह परसेंट का पेनल्टी जो है, तो आप ये टैक्स इंटरेस्ट और दे दे, और ये अगर तूने फुल पे कर दिया, ये बेटा फुल पे कर दिया, inform to the proper officer, show cause notice shall not be issued. और यहां एक वर्ड लिखना, एक वर्ड लिखना, all proceeding, all proceeding proceeding deemed to be concluded, deemed to be concluded, all proceeding deemed to be concluded. मतलब तुम्हारे अगेंस्ट में अब कोई प्रोसीडिंग नहीं होगी कि भाई तुमने फ्रॉड किया ना, चल फिर अब तो, तो ओके तुझे 122 की पेनल्टी लगाऊँगा, अरेस्ट करूँगा, ये करूँगा, नहीं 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 नहीं, तो आके तूने 15% खुद होके पेनल्टी दे देना, तो तेरी तेरे अगेंस्ट में सभी प्रोसीडिंग कंक्लूड कर दी जाएगी। पर इसका कुछ एक्सेप्शन है जो मैं नीचे पढ़ाऊँगा। ओके, आई होप आपको समझ गया होगा। उसके बाद में अगर तूने वॉलंटरी पेमेंट किया, फ्रॉड के केस में वॉलंटरी असेस किया पर वही शॉर्ट कर दिया, तो फिर नोटिस तेरे को आ जाएगी। तो ये हमने देखा बेटा, नोटिस दी जाएगी पर नोटिस को रोक सकते हो, नोटिस दी जाएगी पर नोटिस को रोक सकते हो, और अपने क्लाइंट को यही समझाना कि नोटिस को रोक दे। ओके, ये जो दो क्लॉजेस है, ये दो क्लॉजेस समझाना कि नोटिस को रोक दे, समझ में आया? ओके, यहाँ पे नेक्स्ट, उसके बाद में ओके अगर ये शो कॉज नोटिस आ जाती है, क्योंकि आपने नहीं रोका ना, आपने वॉलंटरी दिया, या वॉलंटरी दिया होगा तो वो शॉर्ट दिया होगा और नोटिस को नहीं रोका। If show cause notice issued for earlier period and same default for other period, issue the statement. ये कंसेप्ट को समझ लो, नोटिस तो आ जाएगी पर एक कंसेप्ट है स्टेटमेंट। ओके, क्या हो गया, सत्रह अठारह और अठारह उन्नीस की नोटिस आपके अगेंस्ट में आ गई, ध्यान सुनना, सेवनटीन एटीन और एटीन नाइनटीन की नोटिस आपके अगेंस्ट में आ गई।
डन। अब ये 17 18 19 की नोटिस आ गई। अब सेम ग्राउंड पे आपने शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट किया 1920 में, सेम ग्राउंड पे पता चला कि 1920 में भी आपने शॉर्ट पेमेंट किया, तो आपको ऑफिसर अब नया नोटिस नहीं देगा, उसी नोटिस का पार्ट करके एक स्टेटमेंट दे देगा और वो स्टेटमेंट ही नोटिस माना जाएगा। अब वो नोटिस दो, शो कॉज, उसके ग्राउंड बताओ, ये बताओ, वो बताओ, इतना डिटेल में नहीं जाएगा। भाई 17 18 18 19 का मैंने नोटिस दिया, सेम ग्राउंड का 19 20 में पता चला, 19 20 में अगर सेम ग्राउंड पे पता चला तो उसका एक स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और वो स्टेटमेंट ही नोटिस माना जाएगा, वो स्टेटमेंट ही नोटिस माना जाएगा, ठीक है, ओके। अगर ऑन सेम ग्राउंड होगा तो। चलो अब नोटिस आ गई, अब क्या होगा सर, आगे नोटिस, ओके, और क्लाइंट बैठा है, सर नोटिस आ गई, अरे यार वॉलंटरी पेमेंट का ऑप्शन था ना सर, नहीं किया, अब बोलो क्या होगा, फीस दे रहा हूं ना, बैठा हूं फीस देने के लिए, बोलो क्या होगा। अगर नोटिस आती है और मैं ये साइड हूं मतलब केसेस अदर देन फ्रॉड, और वो साइड हूं मतलब फ्रॉड की केसेस, अब इतना तो आपको समझना पड़ेगा। तो अगर नोटिस आ जाती है तो चल क्लाइंट को बोल, देख आ गई notice short payment not payment की, क्या करना है तुझे, केस को स्ट्रेच करना है अपील वपील करके ऑर्डर आने के बाद, या सेटल अभी पैसा दे के करना है, खत्म करना है। तो क्लाइंट बोलता है कि सर खत्म कर दो ना, मैं मुझे नहीं मुझे पता है मैंने शॉर्ट पेमेंट किया है और मिस्टेकनली हुआ है, अदर देन फ्रॉड है, चल एक काम कर, गवर्नमेंट कहती है टैक्स और interest as mention in notice, notice में जो बोला टैक्स और इंटरेस्ट वो अगर आप दे देते हो with in thirty days, with in thirty days तो तेरे अगेंस्ट की सभी प्रोसीडिंग हम कंक्लूड कर देंगे, सभी प्रोसीडिंग कंक्लूड कर देंगे एक्सेप्ट 132, आगे नीचे बताऊंगा 132 छोड़ के तेरे अगेंस्ट की सभी प्रोसीडिंग कंक्लूड कर देंगे। यानी अभी भी पेनल्टी नहीं मांगी उन्होंने, देखो गवर्नमेंट कितनी दिलदार है, अभी भी पेनल्टी नहीं करे, नोटिस आने के बाद भी 30 दिन के अंदर तू टैक्स प्लस इंटरेस्ट देता है तो प्रोसीडिंग कंक्लूड हो जाएगी। अगर तू नहीं देता है 30 दिन के अंदर, ओके, क्लाइंट कह रहा है नहीं नहीं सर मुझे मैं मैंने फ्रॉड तो किया ही नहीं और जो डिपार्टमेंट मुझे पैसा मांग रहा है वो शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट नहीं है सर, मेरा वो प्रोडक्ट ही एग्जाम्प्ट है, नील रेट है, या वो वैल्यू में ऐड ही नहीं होता है सर, जो भी होगा ये इरोनियस रिफंड नहीं है, मैंने बर्डन पास ऑन नहीं किया, मैं रिप्रेजेंट करूंगा, डिफेंस करूंगा अपने आप को, ठीक है। अगर तीस दिन के अंदर तुम नहीं देते हो तो करो डिफेंस करो, यहाँ पे ऑफिसर तो डीओ कर देगा फाइनल आपके केस में, डिमांड ऑर्डर फाइनल कर देगा, ये समझ में आया, डिमांड ऑर्डर फाइनल करेगा। चलो अब फ्रॉड एक दूसरा क्लाइंट ले लेते हैं, दूसरा क्लाइंट आ गया जिसने फ्रॉड किया है, ओके, अब वो बैठा हुआ है, मैंने कहा अच्छा तेरे अगेंस्ट में नोटिस आई, अरे क्यों आने दिया नोटिस यार, केस क्लियर दिख रहा है फ्रॉड का है। वो क्लाइंट कह रहा है सर फ्रॉड का है लेकिन सर अब कुछ करो, अरे यार तू पंद्रह परसेंट पेनल्टी पे सेटल कर सकता था before show cause notice voluntary payment करके, अब देख क्या हो गया, फ्रॉड का केस भी लग गया तेरे अगेंस्ट में, फ्रॉड का केस भी लग गया तेरे अगेंस्ट में, ठीक है, तू डिपार्टमेंट के नजर में भी आ गया, नोटिस भी आ गई। तो उसने कहा सर जो भी आप क्या करना है आप बताओ करो। अब क्लाइंट तो ऐसा ही होता है, सर आप बताओ क्या करना है, देख तुझे केस स्ट्रेच करनी है क्या, स्ट्रे-, केस स्ट्रेच करके फिर डिमांड, डिमांड ऑर्डर आएगी, फिर उसमें हम अपील में जाएंगे, फिर लड़ेंगे, करना है क्या ऐसा? करना है तो कर सकते हैं, पर मेरे हिसाब से क्लियर फ्रॉड है। तूने G S T R 1 में डिक्लेयर किया है, तूने सॉरी तूने कई बुक्स में डिक्लेयर नहीं किया, फ्रॉड एक्टिविटी की है, ओके, तूने ऐसे बिल डमी बिल दे दिए हैं, सप्लाई नहीं किया है, फ्रॉडुलेंट है ना कंप्लीटली, रॉन्ग क्रेडिट लिया है, करना क्या है? उसने कहा अब देखो, पहली बात तो नोटिस आने के, अगर नोटिस भी आ गई, फ्रॉड भी किया होगा, पर वो 30 दिन के अंदर, गवर्नमेंट अभी भी अपॉर्चुनिटी दे रही है, नोटिस के 30 दिन के अंदर वो हमें ओके टैक्स इंटरेस्ट और 25% पेनल्टी, हाँ अब पेनल्टी 15 नहीं रहेगी, अगर तू अभी भी 25% पेनल्टी दे देता है तो all proceeding shall be concluded. Okay, यानी यहाँ पेनल्टी कितनी है बेटा, 25%, ओके 25%, तो all proceeding shall be conclude हो जाएगी। समझ में आया? ओके, अभी भी सुधर जा, यानी गवर्नमेंट ओके यहाँ पे कह रही है भाई सुधरता है क्या, आप आपके जैसा, चल यार तूने पढ़ाई, ओके मैं टेंशन नहीं दे रहा, एग्जांपल ले रहा हूँ, तूने पढ़ाई यहाँ पे एक साल पहले रेगुलर से बहुत डिटेल में करनी चाहिए थी, नहीं की सर, अब क्या करूं, ओके चल ठीक है, अब, अब 6 महीना ही बचा है तो सुपर 35 कर ले, एग्जाम ओरिएंटेड सुपर 35 कर ले, अब कर ले यार, अब नहीं किया क्या करूं, तो चल यार बूस्टर कर ले, अब 2-3 महीने बूस्टर कर ले, कुछ तो कर, और नहीं किया तो चल यार चार्ट रिवीजन मैराथन कर ले। <laughs> ओके, तो यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन है कि कर ले, बस एग्जाम दे, पास हो जा, मेन ऑब्जेक्ट ये है। तो यहाँ पे <laughs> ये हंस रहा है, हंस रहा है, हाँ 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 हंस रहा है नालायक। <laughs> हाँ, पर मेरे पास सब ऑप्शन है। ओके, एक साल पहले रेगुलर कर ले, नहीं तो सुपर 35, नहीं तो बूस्टर, अरे चल कुछ नहीं होता तो चार्ट तो कर। तो अब ऐसे केस में गवर्नमेंट कह रहा है यहाँ पे कि <laughs> चल नोटिस के 30 दिन में देता है क्या, 25% पेनल्टी जो है, 25% पेनल्टी देके बात को खत्म कर, ऑल प्रोसीडिंग कंक्लूड कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ अब जो वॉलेंटरी दिया, हाँ 25% पेनल्टी देके खत्म कर दिया जाएगा नोटिस के, न, अगर आपने 30 दिन के अंदर नहीं दिया तो डिमांड ऑर्डर फाइनल हो जाएगी। अब चलो, पहले वाला ऑप्शन था वॉलेंट्री दे दे, नहीं सुने, अरे नोटिस के 30 दिन में दे दे, नहीं सुने, अब डिमांड ऑर्डर आ गई, अब डिमांड ऑर्डर की, अब क्या करना, डीओ तो फाइनल होगी। अब लॉ क्या कहता है, ध्यान से सुनना, अगर केसेस अदर देन फ्रॉड की है, हाँ नोटिस से 30 दिन होगा ना बेटा, नोटिस से 30 दिन कैलकुलेट होगा। अब डिमांड ऑर्डर आ चुकी है, अब डिमांड ऑर्डर आने के बाद ध्यान से सुनो, डिमांड ऑर्डर आने के बाद अगर केसेस अदर देन फ्रॉड की है तो पेनल्टी फिक्स है, पेनल्टी फिक्स है, अब इसमें कोई रियायत नहीं मिलेगी। यानी आपको टैक्स, इंटरेस्ट और 10% ऑफ टैक्स, अंडरलाइन करना, 10% ऑफ टैक्स आपको इतनी पेनल्टी देगी और 10,000 विच इज हायर, इतना तो देना ही पड़ेगा। अब नहीं रोकेंगे यार, डीओ फाइनल हो गया, 10% का तो पेनल्टी। अभी तक तेरे को अदर देन फ्रॉड में पेनल्टी लगाया नहीं था, तू वॉलंटरी देता कोई पेनल्टी नहीं, नोटिस के 30 दिन में देता है कोई पेनल्टी नहीं, हमने आ-, अभी तक पेनल्टी की बात नहीं की यार, लेकिन अब बेटा तुझे पेनल्टी देना ही पड़ेगा। और ये पेनल्टी 10% और 10,000 which is higher. Other than fraud की केस होगी तो ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, 3 साल में ड्यू आएगी, ये 3 साल लास्ट टाइम है, इसके पहले भी आ सकती है। और फिर से कहता हूँ, ये कहीं नहीं लिखा है कि नोटिस, अरे यार क्या हो रहा है, ये कहीं नहीं लिखा है कि नोटिस और डीओ का, अ, टाइम पे 3 महीने का गैप होना चाहिए, ऐसा मीनिंग मत लेना। हाँ, नोटिस की लास्ट डेट एटलीस्ट 3 महीने या 6 महीने पहले होनी चाहिए, तो 3 साल में डीओ फाइनल हो जाएगा, इतना आपको देना ही पड़ेगा। अब देखो नीचे मैंने क्या लिखा है, penalty is payable irrespective of the fact whether amount of tax and interest is paid within 30 days और not from the date of communication. ये पेनल्टी फिक्स है। अरे अब, अब मैं दे देता हूं ना 30 दिन में, ऐसा नहीं होगा, आपको ये पेनल्टी देनी ही पड़ेगी। हाँ, लेकिन फ्रॉड के केस में, फ्रॉड के केस में अगर 5 साल के अंदर डीओ आ जाता है, यहाँ 5 ईयर्स है बेटा डिमांड ऑर्डर का टाइम पीरियड, हाँ 10% बोथ सीजीएसटी और एसजीएसटी, करेक्ट, 10% दोनों का सीजीएसटी और एसजीएसटी, ठीक है। तो अब यहाँ पे ऑर्डर आ गई तो आपको देना पड़ेगा। और अब इस ऑर्डर में लिखा गया है कि आपको टैक्स, इंटरेस्ट और 100% पेनल्टी देनी है। आ, इस ऑर्डर में लिखा गया है कि आपको टैक्स, इंटरेस्ट प्लस 100% पेनल्टी देनी है। अब उसमें दो पार्ट, अभी भी गवर्नमेंट कहती है चल ऑर्डर आ गया ना, ऑर्डर आ गया कोई बात प्रॉब्लम नहीं भाई, एग्जाम का फॉर्म की डेट आ गई, फॉर्म भर दिया ना, अभी भी पढ़ाई नहीं हुई ना, चल कोई बात नहीं, ठीक है, फॉर्म भर दिया आप तूने, डेट आ गई, रिजल्ट डिक्लेयर, पुराना लास्ट अटेम्प्ट का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया, अभी भी सुधर जा। अगर ऑर्डर आने के बाद ऑर्डर के 30 दिन में, जिस दिन ऑर्डर सर्व की वहां से 30 दिन में अगर तू टैक्स और इंटरेस्ट देने के लिए रेडी है तो 50% पेनल्टी देके केस को कंक्लूड कर दे। यहां पे भी केस कंक्लूड हो जाएगी, पर यहां पेनल्टी कितनी बेटा, 50%, हम 100% नहीं लगाएंगे, यहां 50% पेनल्टी देके केस को कंक्लूड कर दे। यानी फ्रॉड के केस में 3 ऑप्शन है आपको, वॉलंटरी 15%, ये जो है, अ, यहाँ पे, अ, 25% और यहाँ 50% ऑफ टैक्स आपको देना है, 50% ऑफ टैक्स। अगर वो 30 दिन में नहीं देते हो तो फिर, फिर पेनल्टी फिक्स हो गई और पेनल्टी फिर 100% फिक्स हो गई, और ये 100% पेनल्टी तो आपको देना ही पड़ेगा। सर जैसे फ्रॉड के केस में हमें ऑर्डर के बाद 30 दिन का ऑप्शन दिया है, वैसे अदर देन फ्रॉड के केस में अगर ऑर्डर आ जाती है और मैं 30 दिन में देता हूं तो चलेगा क्या? नहीं चलेगा, यहां पेनल्टी फिक्स है। यहां तक समझा क्या बेटा आपको, ये चार्ट समझा क्या यहां तक मुझे बताइए। बहुत इजी वे में मैंने आपको ये चार्ट करके दिया है, ठीक है, बहुत इजी वे में करके दिया हुआ है ये चार्ट।
इसका मतलब फ्रॉड करना बेनिफिशियल है, नालायक। या फ्रॉड में 50% पेनल्टी जा रही है ना, यहाँ तो 10 ही परसेंट जा रही है ना, कुछ भी कुछ भी। <laughs> चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट, हम्म, क्या हो रहा है इंपॉर्टेंट, अरे यार स्क्रीन क्यों जा रही है, स्क्रीन मत जा, स्क्रीन मत जा। हाँ, अब ये क्या कहते हैं देखो, all proceeding in respect of said notice shall not include proceeding under section 132। ऊपर जहां लिखा है कि all proceeding shall be concluded, तो ऑल प्रोसीडिंग में सेक्शन 132 की प्रोसीडिंग नहीं आएगी। म-, इसका मतलब क्या, मतलब जहां जहां भी हमने कहा कि all proceeding shall be concluded, okay, जहां भी मैंने कहा कि भाई इतनी पेनल्टी दे दो प्रोसीडिंग कंक्लूडेड, आप इतना 15% 25 50% दे दो प्रोसीडिंग कंक्लूडेड, लेकिन वो जो प्रोसीडिंग कंक्लूडेड वर्ड था वो जो है उसमें 132 कवर नहीं किया जाएगा। 132 लिखना है तो लिख दो, अ, प्रोसिक्यूशन, यानी आपके अगेंस्ट में प्रोसिक्यूशन हो सकता है, बाकी प्रोसीडिंग कंक्लूड हो जाएगी पर प्रोसिक्यूशन की प्रोसीडिंग कंक्लूड नहीं होगी। उसके बाद में proceeding against the main person have been concluded under section 73-74, the proceeding against all the person shall liable to concluded under section 122, 125, 129, 130 are deemed to be concluded. ये चारों सेक्शन में आगे पढ़ा होगा। ये जो है, अब यहाँ पे देखो क्या कहते हैं कि अगर मेन पर्सन के साथ उसका बायर भी इन्वॉल्व था, उसका ट्रांसपोर्टर भी इन्वॉल्व था, उसका वेयरहाउस कीपर भी इन्वॉल्व था, उसका मैनेजर भी इन्वॉल्व था, ये सब लोग टैक्स इवेजन में इन्वॉल्व थे। लेकिन अगर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बेनिफिट है, अगर आपकी प्रोसीडिंग, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी प्रोसीडिंग मेन पर्सन की कंक्लूड कर दी गई, क्योंकि उसने 15%, 25%, 50% दे दिया और मेन पर्सन के अगेंस्ट में प्रोसीडिंग कंक्लूड हो गई, तो उसके साथ जो लोग इन्वॉल्व थे, कौन से लोग इन्वॉल्व थे, ट्रांसपोर्टर इन्वॉल्व था। उसके बाद में for the purpose of this act the expression suppression shall mean non-declaration of facts or information which a taxable person is required to declare in written statement, report or any other document furnished under this act or rules. मतलब क्या? ओके, सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स का स्कोप देखो, अगर कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन जो इस एक्ट में आपने रिटर्न में डिक्लेयर करनी चाहिए थी, रिकॉर्ड में डिक्लेयर करनी चाहिए थी, स्टेटमेंट में डिक्लेयर करनी, स्टेटमेंट मतलब जीएसटी आर वन वगैरह, और वो आपने डिक्लेयर नहीं की तो उसे सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स मान लिया जाएगा। और failure to furnish any information asked by the officer, officer ने कोई इंफॉर्मेशन मांगी और आपने वो नहीं दी तो वो भी यहाँ पे सप्रेशन माना जाएगा। आई होप यू अंडरस्टूड। चलो अब ये नीचे वाले पार्ट पे आ जाओ फटाफट, ठीक है। अब नीचे वाला पार्ट क्या कहता है देखो, uh, where amount of self assessed tax is not paid within 30 days। हाँ, सेक्शन 73(11 बहुत अच्छा डिस्कशन है, मैं यहाँ पे लेना चाहूंगा और मैं सबका ध्यान चाहूंगा।
अब देखो 7311 क्या कहता है, ये इंपॉर्टेंट है। हुआ क्या बेटा, ऊपर की ये 7311 पहले कहता क्या है देखो, where amount of self assessed tax, under self assessed tax को अंडरलाइन करके रखना, जी डिक्लेयर इन GSTR 1, वहां लिखना जी declare in GSTR 1 is not paid within 30 days from the due date of payment of tax, then mandatory penalty 10% of tax और 10,000 whichever is higher. मतलब आपके क्लाइंट को ये बात समझाना, 7311 पहले क्या कहता है, फिर उससे रिलेटेड सर्कुलर भी पढ़ेंगे। अगर आपने कोई टैक्स खुद ही असेस किया होगा, कोई टैक्स खुद ही असेस किया है, GSTR 1 में बताया, ओके, टैक्स असेस भी किया, सेल्फ असेस टैक्स है, और वो टैक्स जो आपने सेल्फ असेस किया है, ठीक है, वो टैक्स जो आपने सेल्फ असेस किया है, वो आपने आपकी जो ड्यू डेट ऑफ पेमेंट थी, फिर क्यूआरएमपी स्कीम की ड्यू डेट ऑफ पेमेंट ले लो, या फिर आपकी नॉर्मल के नॉर्मल के केस में रिटर्न की डेट, वहां से 30 दिन में नहीं दिया, सुनो, वहां से 30 दिन में नहीं दिया तो आपको मैंडेटरी पेनल्टी लगेगी, और वो है 10% ऑफ टैक्स और 10,000। हम नॉर्मल स्कीम को ध्यान में रखते हुए इसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। नॉर्मल में हो, मंथली में हो, आप क्वार्टरली में नहीं हो। अप्रैल मंथ का टैक्स, अप्रैल मंथ का GSTR 1 आपने 10 मई को दे दिया, तो सेल्फ असेस करके दे दिया आपने टैक्स। अब 10 मई को GSTR 1 तो चले गया, 10 या 11 में जो भी है GSTR 1 चले गया, ये तो लास्ट डेट है ना, मैं 10 को भी दे सकता हूँ, 5 को भी दे सकता हूँ, उसके ऊपर डिस्कशन नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। अब मैंने GSTR 1 देने के बाद 20 तारीख जो आई मेरी, वो मेरी रिटर्न की डेट आई, पर मैंने पेमेंट नहीं किया और 3B भी नहीं दिया, क्योंकि तुम्हारा 3B अब ऐसा तो कभी नहीं हो सकता है कि 3B जो है अपलोड हो गया विदाउट पेमेंट, वो विदाउट पेमेंट रिटर्न ही अपलोड नहीं होगा। तो आपने 3B भी नहीं दिया और पेमेंट भी नहीं किया। 20 तारीख, 20 में से लेके आगे 30 दिन तक गवर्नमेंट आपका वेट करेगा, no doubt auto generated notice तो आएगी सेक्शन 46 की, ओके, आपको 15 दिन के अंदर रिटर्न बोलेंगे कि रिटर्न सबमिट करो, ऑटो जनरेटेड नोटिस भी आएगी, पर आपने 30 दिन यानी 20 में से 30 दिन क्या, तो मई के 11 दिन और जून के 19 यानी 19 जून तक, इमेजिन कर पा रहे हो ना आप? यस बेटा, इमेजिन कर पा रहे हो ना एग्जाम्पल? 19 जून तक आपने अगर पे नहीं किया, आपने पे नहीं किया 19 जून तक, ठीक है, तो वो सिचुएशन में उसके बाद जब भी आप पे करोगे और रिटर्न दोगे, पेनल्टी मैंडेटरी है फॉर सेल्फ असेस टैक्स की। सर अगर मैं उसके बाद में वॉलेंट्री दूंगा तो भी पेनल्टी है। अरे सर बट हाँ है, सर वॉलेंट्री दे रहा हूं, हाँ है। सी दिस आयरनी, आयरनी क्या है कि अगर आपका कोई शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट होता है और आपने सेल्फ असेस नहीं किया, अदर देन फ्रॉड है, सेल्फ असेस नहीं किया मतलब आपने GSTR 1 में भी नहीं बताया, GSTR 1 में भी नहीं बताया, ओके, और आप उसको कभी भी नोटिस आने के पहले कभी भी वॉलंटरी पे कर देते हो, या नोटिस आने के 30 दिन में वॉलंटरी पे कर देते हो, 30 दिन में पे कर देते हो, तो आपको पेनल्टी नहीं है। मतलब ऐसा कोई शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट जो आपने खुद सेल्फ असेस नहीं किया, खुद सेल्फ असेस नहीं किया और नोटिस आने के पहले या नोटिस के 30 दिन में आप दे देते हो तो गवर्नमेंट ने पेनल्टी नहीं लगाई। लेकिन गवर्नमेंट कहती है कि अगर आपने खुद ही सेल्फ असेस कर लिया, यानी आपकी हिम्मत तो देखो, सेल्फ असेस कर रहे हो और सेल्फ असेस किया हुआ टैक्स ही नहीं दे रहे हो, तो फिर हम पेनल्टी लगा के रहेंगे। आपको ये बात समझी क्या? मैंने जो कहा वो बात समझी क्या? यानी अगर आप सेल्फ असेस नहीं करते और बाद में कभी भी पे करो बिफोर नोटिस या within 30 days of notice, तो पेनल्टी नहीं है, पेनल्टी नहीं है। पर गवर्नमेंट कहती है कि ये, ये कितना नाला, कितनी नालायकी है, देखो खुद ही सेल्फ असेस कर रहा है और सेल्फ असेस करके नहीं दे रहा है, तो फिर तो पेनल्टी लगाऊँगा ना भाई मैं। हाँ, तो अब अगर कोई कहता है कि सर फिर तो कोई बताओ ही मत, अब बेटा बताओ ही मत तो फिर तो फ्रॉड का केस चले जाएगा ना। बता के नहीं देना तो 10% में काम हो जाएगा, नहीं तो बता के आ, तुमने नहीं बताया तो फ्रॉड का केस चले जाएगा। फिर उसमें तुमको प्रूव करना पड़ता है कि उसमें तुम्हारा कोई मैलाफाइड इंटेंशन नहीं है, वो है ना, दिमाग पच्ची तो हो ही गया ना, सरदर्द तो हो ही गया। ठीक है, यहां तक समझा। इसलिए इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं। पहला वाला पार्ट ध्यान से देखिएगा, इसको मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं। पहला कि आपने सेल्फ असेस करके नहीं दिया, सेल्फ असेस किया बट नॉट पेड, और दूसरा आपने सेल्फ असेस किया ही नहीं। हाँ, अगर आपने सेल्फ असेस किया ही नहीं तो आपको 73(6 और 73(8 जो आपका वॉलंटरी पेमेंट या विद इन यहाँ पे within 30 days of notice, तो वो बेनिफिट आप ले सकते हो और पेनल्टी बचा सकते हो, वो बेनिफिट ले सकते हो और पेनल्टी बचा सकते हो। लेकिन अब क्या हुआ कि यहाँ पे सेल्फ असेस टैक्स से रिलेटेड जो ये 73(11 था उससे रिलेटेड एक सर्कुलर आया, उससे रिलेटेड एक सर्कुलर आया और सर्कुलर ने थोड़ा रिलैक्सेशन दिया 73(11 में। अब ये वाला इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये थोड़ा समझना। एक सर्कुलर आया जिसका सर्कुलर नंबर था 76/15/2018। क्या हुआ कि लोग परेशान थे जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में 2017 और 18 में, और लोग ये कह रहे थे कि यार आपके हमें हम ऐसा नहीं कि हम पेमेंट नहीं करना चाहते, पर 30 दिन में इसलिए पेमेंट नहीं कर पाते कि हम लॉ को ही नहीं समझ पा रहे हैं, लॉ इतना चेंज हो रहा है, एक्सटेंशन आ रही है, डेट एक्सटेंशन आ रही है, इसलिए हम 30 दिन में रिटर्न भी नहीं सबमिट कर पा रहे हैं क्योंकि डेट एक्सटेंड होते जा रही है। कभी आप क्या करते हो, पेमेंट मांग लेते हो, थ्री बी जो है बाद में दिया तो भी चलेगा, ओके। कभी कहते हो कि भाई थ्री बी दे दो पेमेंट आप जो है, हाँ थ्री बी के बिना तो पेमेंट नहीं है। तो लोग बड़े कंफ्यूज थे कि ये क्या आपने स्ट्रिक्ट पेनल्टी कैसे लगा दी 10%। इसलिए फिर गवर्नमेंट ने एक सर्कुलर से उसको थोड़ा रिलैक्स किया। ये सर्कुलर ओके मेरे साथ समझने की कोशिश कीजिएगा। Tax is self assessed in GSTR 1 but not paid within 30 days of due date of payment. यहाँ लिख दो due date of payment.
Due date of payment, ठीक है। तो अब देखो क्या सर्कुलर क्या कहता है, GSTR 3B is filed with payment of tax and interest after 30 days, underline after 30 days, but before issue of show cause notice, before issue of show cause notice 7311 is not applicable. हाँ, रिलैक्सेशन क्या दिया? पहले क्या होता था, पहले ये होता था कि 30 दिन हो गए कि बात खत्म, यानी आप वॉलेंट्री देने जाओगे, भाई 30 दिन हो गए तो हो गए ना, मैं वॉलेंट्री दे देता हूँ ना, ओके, यहाँ पे थ्री बी और, अ, या पेमेंट, तो भी आपको पेनल्टी फिक्स थी, मैंडेटरी थी। लेकिन फिर सर्कुलर ने थोड़ा उसको रिलैक्स किया। सर्कुलर ने ये कहा, ध्यान सुनना, सर्कुलर ने ये कहा यहाँ पे कि अगर 30 दिन हो जाते हैं और नोटिस आने के पहले, अगर नोटिस आने के पहले आप उसका थ्री बी फाइल कर देते हो पेमेंट करके, तो फिर ये पेनल्टी नहीं लगेगी। ये बात को समझे क्या आप? ये बात को समझे क्या आप? प्लीज बताइए। ओके, चलिए उसके बाद में नेक्स्ट, यहाँ पे अगर आप, वही सेकंड पार्ट है कि अगर ये प्रोसीडिंग, अ, ये प्रोसीडिंग अंडर सेक्शन 73 इज इनवोक और आपके अगेंस्ट में नोटिस आ गई, हाँ नोटिस आ गई और तब तक आपने थ्री बी नहीं दिया तो फिर पेनल्टी लग जाएगी, फिर पेनल्टी लग जाएगी। ओके, यहाँ पे अगर 73 की नोटिस आ गई तो पेनल्टी सेल्फ असेस टैक्स के लिए पेनल्टी फिक्स है, फिर आप वो बेनिफिट नहीं ले सकते हो कि नोटिस के 30 दिन में वॉलंटरी पेमेंट नहीं। ओके, अगर नोटिस आ गई तो ये सेल्फ असेस टैक्स के लिए फिक्स पेनल्टी है, ठीक है। तो चलो ये मैंने बताया, पढ़ा है, और बाकी तो जो सेल्फ असेस नहीं है उसको तो बेनिफिट मिलेंगे, उसको तो बेनिफिट मिलेंगे। तो यहाँ पे ये हमारा चार्ट कंप्लीट होता है। नेक्स्ट डिस्कशन पे आते हैं, यहाँ पे एक सेक्शन 76 एक्सेस कलेक्शन ऑफ टैक्स, इसको डिस्कस कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। देखो एक तो क्या हो सकता है कि आपने पेमेंट टैक्स नहीं दिया, ध्यान सुनना, आपने टैक्स नहीं दिया या शॉर्ट पेमेंट किया या इरोनियस रिफंड किया या रॉन्गली अवेलमेंट और यूटिलाइजेशन ऑफ आईटीसी, मतलब गवर्नमेंट को पैसा आपने जो है कलेक्ट भी शॉर्ट किया और गवर्नमेंट को भी आपने नहीं दिया। दूसरा क्या है, एक्सेस कलेक्शन ऑफ टैक्स, जो ये स्पेशल केस है, मतलब क्या, आपने जो कस्टमर से नहीं लेना चाहिए था ज्यादा लिया। देखो पहले इसमें क्या था, आपने कस्टमर से भी नहीं लिया और गवर्नमेंट को भी नहीं दिया। ये केस में आपने कस्टमर से ज्यादा ले लिया, मतलब आपका एग्जाम सप्लाई था पर आपने कस्टमर से जीएसटी ले लिया जबकि सप्लाई एग्जाम था, और वो एक्सेस या आपका रेट 5% था, आपने 12% का जीएसटी लगा दिया, आपका गुड्स नील रेट था, आप तभी जीएसटी लगा दिया कस्टमर से। तो अगर आपने कोई भी पैसा एज अ टैक्स एक्सेस लिया हो तो सेक्शन 76 कहता है कि वो पैसा आपको इमीडिएटली गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, आप पब्लिक का पैसा एज अ टैक्स एक्सेस नहीं रख सकते, ठीक है।
Tax collected from any person to be paid to central government. अब लॉ क्या कहता है देखो, every person collected tax and has not paid it to the government, any person has collected tax in excess, करो यहाँ पे इन एक्सेस वर्ड डालो, any person has collected the tax in excess and has not paid it to the government shall immediately pay the said amount to government irrespective of whether relevant supplies are taxable or not. Relevant supplies are taxable or not. उसके बाद में <clears throat> बहुत सी बार आपने कोई सप्लाई नॉन टैक्सेबल होगा और उस पर जीएसटी कलेक्ट कर लिया होगा तो वो भी गवर्नमेंट को आपको देना पड़ेगा। अगर आपने वो पैसा गवर्नमेंट को नहीं दिया जो एक्सेस कलेक्ट कर लिया, तो आपके अंडर आपके अगेंस्ट में शो कॉज नोटिस आ जाएगी। ओके, शो कॉज नोटिस आएगी। और इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, इसकी कोई टाइम लिमिट नहीं है, ये शो कॉज नोटिस कभी भी आ सकती है, यानी हो सकता है आठ साल बाद भी शो कॉज नोटिस आए कि आपने एक्सेस कलेक्शन किया था उसका पैसा किधर गया, तो इसका कोई टाइम पीरियड सेक्शन 76 में नहीं दिया है। अगर शो कॉज नोटिस आ जाती है और आपके रिप्रेजेंटेशन वो देख लेंगे, उसके बाद में यहाँ पे proper officer demand order fix कर देगा आपके अगेंस्ट में। आपको यहाँ पे इंटरेस्ट के साथ वो देना पड़ेगा, इंटरेस्ट 18% या 24%, okay, from the date of collection to the date of payment to the government. जिस दिन आपने कलेक्ट किया till the date of payment आपको उसके ऊपर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। गवर्नमेंट आपको अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड तो देगी। ओके, उसके बाद में time limit of issuance of order, order का टाइम लिमिट है कि जिस दिन नोटिस दिया वहां से एक साल में ऑर्डर जाना चाहिए एक्सेस कलेक्शन का। नोटिस का टाइम पीरियड नहीं है, पर जिस दिन भी नोटिस दिया गया वहां से एक साल के अंदर ऑर्डर फिक्स होना चाहिए। अगर कोई स्टे दिया होगा तो स्टे का पीरियड आपका एक्सक्लूड किया जाएगा for calculation of one year. इसको थोड़ा मैं आगे पढ़ाऊंगा कि स्टे का पीरियड कैसे एक्सक्लूड होता है, वो आपको आगे पढ़ाऊंगा। Order must be speaking order, आपकी ऑर्डर स्पीकिंग ऑर्डर होनी चाहिए, जिसमें स्पीकिंग ऑर्डर यानी क्या होता है, बहुत क्लियर कि भाई आपके अगेंस्ट में एक्शन क्यों ली जा रही है, उसका क्लियर के ग्राउंड्स दिए, उसको कहते हैं speaking order. Adjustment of amount payable under section 76 और 3, amount paid to government adjusted against tax. मतलब क्या, समझ लो आपका आपने क्लाइंट से 18% का टैक्स लिया जबकि आप 12% में हो, तो जो 18% है उसमें से तो 12% टैक्स ही था, तो 12 एडजस्ट हो जाएगा और रिमेनिंग 6% वो एक्सेस माना जाएगा। ओके, और जो भी सरप्लस था आफ्टर एडजस्टमेंट, गवर्नमेंट भी ये पैसा नहीं रखेगी, गवर्नमेंट ये कंज्यूमर वेलफेयर फंड को ट्रांसफर कर देगी या जिससे एक्स्ट्रा लिया गया उसको दे देगी। अगर वो क्लेम करता है कि मेरे से एक्स्ट्रा लिया गया तो उसको वापस कर देगी। ओके, तो refund refund to a person who borne the tax. तो इतने टोटल 11 पॉइंट्स है इसके। ओके, कुछ नहीं है बेटा, अगर आप एक्सेस कलेक्ट करते हो तो गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, नहीं तो आपकी नोटिस आएगी। नोटिस का कोई टाइम पीरियड नहीं है। नोटिस के बाद डिमांड ऑर्डर फाइनल होगी, आपको इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड भी मिलेगा। डिमांड ऑर्डर आपको एक साल के अंदर फाइनल करना पड़ेगा। अगर कोई स्टे लाया होगा तो उसका पीरियड ऑर्डर से एक्सक्लूड किया जाएगा। ऑर्डर क्लियर और ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए, स्पीकिंग ऑर्डर होनी चाहिए। आपने जो भी टैक्स कलेक्ट किया वो पहले आपके एक्चुअल टैक्स से एडजस्ट होगा और remaining amount consumer welfare fund को ट्रांसफर हो जाएगा, या अगर जिसने टैक्स बर्डन लिया है उसको यहाँ पे दे दिया जाएगा। तो ये हमने देखा सेक्शन 76।
डन, कोई डाउट यहां तक? एक अब नेक्स्ट सेक्शन, सेक्शन 75 यहाँ पे हम देखेंगे। तो ये जो है इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसकी तेरह बातें हैं, ओके, एक से लेके तेरह बात मैंने यहाँ समरी में एक्सप्लेन की है, समझ जाएगी समरी आपको। अगर समरी में कोई दिक्कत जाती है तो आप अपना जो भी रेगुलर बुक होगा उसमें से आप पढ़ सकते हो, हम्म, उसका कंटेंट आप पढ़ सकते हो। बेटा आपका क्वेश्चन मैं थोड़ा बाद में आखिरी में पूछना, मैं ले लूंगा रानी, ठीक है, ठीक है। आ, तो यहाँ पे ये डिटर्मिनेशन ऑफ टैक्स और जनरल प्रोविजन। अब लॉ क्या है, 75 कब अप्लाई होता है? जब आप सेक्शन 73 74 में नोटिस देते हो, तो ये नोटिस देते वक्त, ये 73 74 में जब आप नोटिस देते हो तो ये नोटिस देते वक्त आपको ये तेरह बातें ख्याल में होनी चाहिए। एक एक बात आपको अच्छे से मैं समझाऊंगा। पहला, यानी नोटिस या डिमांड ऑर्डर जो भी है, तो इस तेरह फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए होगा। तो ये कौन कौन सी तेरह बातें देखो। पीरियड ऑफ स्टे, पहली बात करते हैं पीरियड ऑफ स्टे पे। Issuance of show cause notice और demand order stayed by court और appellate tribunal excluded from the period of show cause notice और demand order for fraud और अदर देन फ्रॉड। थोड़ा इसको और अच्छे से समझाओ तो वो ऐसा है बेटा, जैसे फिनेंशियल ईयर है, ओके, यहाँ पे 2021 आपका, इसका एनुअल रिटर्न का डेट है यहाँ पे 31 दिसंबर। यहां से तीन साल में केस अगर अदर देन फ्रॉड होगी तो तीन साल, नहीं तो पांच साल। तो with in three years, with in three years आपका डीओ आना चाहिए, और एटलीस्ट तीन महीने पहले तक, यानी two years and nine months आपका शो कॉज नोटिस चले जाना चाहिए, आपकी शो कॉज नोटिस चले जाना चाहिए, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पे सुनिएगा, आइदर शो कॉज नोटिस जा चुकी थी, एग्जाम्पल लेते हैं इसको, ये तो लास्ट डेट है शो कॉज नोटिस की, हमने शो कॉज नोटिस पहले ही दे दिया था, शो कॉज नोटिस जा, जा चुकी थी, पर कोई रीजन के वजह से ऑफिसर ने स्टे लिया, इसके ऑफिसर ने नहीं, टैक्स पेयर ने स्टे लिया कोर्ट से, शो कॉज नोटिस पे स्टे लाया गया और ये स्टे में चार महीने चले गए, फोर मंथ्स चले गए, और ये शो कॉज नोटिस पे स्टे लाया गया और चार महीने स्टे रहा। तो गवर्नमेंट कहती है, सॉरी शो कॉज नोटिस पे नहीं, डिमांड ऑर्डर पे, क्योंकि नोटिस तो आ चुकी थी, डिमांड ऑर्डर पे स्टे लाया गया और ये स्टे चार महीने रहा। किसी भी रीजन की वजह से स्टे लाया हो और चार महीने रहा हो, तो ऐसे केस में आप जब तीन साल निकालोगे, अब तीन साल मतलब कितना, यहाँ पे तीन साल आपकी लास्ट डेट होगी थर्टी फर्स्ट दिसंबर दो हज़ार इक्कीस, यानी वहां से तीन, यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2024 आपकी डेट थी, ठीक है, डीओ देने की, पर चार महीने तो स्टे में चले गए, तो गवर्नमेंट कहती है ये आपको चार महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे। यानी जब आपका तीन साल का टाइम पीरियड कैलकुलेट होगा उसमें ये एक्सक्लूड होगा, या एक्सक्लूड होगा का मतलब ये हुआ कि आपको उतना एडिशनल दिया जाएगा। ध्यान सुनना, एक्सक्लूड होगा मतलब एडिशनल दिया जाएगा, मतलब अब आपके डीओ की डेट जो होगी वो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, यानी थर्टीएथ अप्रैल, ओके, थर्टीएथ अप्रैल 2025 तक का आपका डेट जाएगा, यानी आपको ये फोर मंथ्स एक्स्ट्रा मिल जाएंगे, एक्स्ट्रा मिल जाएंगे फॉर फाइनलाइजिंग द डीओ। ये बात समझी क्या आपको? ये बात समझी क्या? तो ऐसी नोटिस पे स्टे लाया होगा तो उतना पीरियड एक्स्ट्रा मिल जाएगा। वर्ड यहाँ एक्सक्लूड में कंफ्यूज मत होना, एक्सक्लूड मतलब जहां तक देखा जाए उतना पीरियड एक्स्ट्रा मिल जाएगा आपको स्टे का, ठीक है। नेक्स्ट, दूसरा, दूसरा इफ ए ए और ए टी लिख दो साइड में, ए मतलब अपीलेट अथॉरिटी और ए टी मतलब अपीलेट ट्रिब्यूनल, अपीलेट अथॉरिटी और appellate tribunal conclude that charges of fraud are not sustainable, show cause notice under section 74(1 की 73(1 में हो जाएगी। कुछ नहीं समझाना अच्छी बात है, मैं समझाता हूं ना इसको क्या है। तो चलिए इसको एक पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से समझाऊंगा, बाद में आपने उसका फोटो ले लेना। अब देखो ये, ये थोड़ा पिक्टोरियल प्रेजेंटेशन से समझ लो ये डायग्राम, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे क्या हुआ, आपका 2017-18 में, 18-19 में और 19-20 में शॉर्ट पेमेंट हुआ। 17-18 में आपका 10 लाख का शॉर्ट पेमेंट है, 18-19 में आपका 30 लाख का और 19-20 में 20 लाख का, ऐसे टोटल 60 लाख का शॉर्ट पेमेंट या नॉन पेमेंट है। स्टेप नंबर 1, ठीक है। अब आपको शोकॉज नोटिस है और वो शोकॉज नोटिस सेक्शन 74 में दी गई, विद इन टाइम दी गई, और 10 जून 2023 को with in time show cause notice दी गई। मतलब अगर मैं 17-18 का, मतलब ये तीनों का मिला के साठ का एक, 60 लाख का एक नोटिस दिया गया, 17-18 की एनुअल रिटर्न की डेट से 5 साल के अंदर क्या ये नोटिस है? यस। या 18-19 के एनुअल रिटर्न की डेट से क्या 5 साल के अंदर ये नोटिस है? यस। या 19-20 के एनुअल रिटर्न की डेट से 5 साल के अंदर है? यस। तो ये 60 लाख का फ्रॉड का केस लगाया गया और 10 जून 2023 को आपको ये नोटिस दिया गया। ओके, नोटिस दिया गया। फिर आपने ओके नोटिस देने के बाद ऑफिसर ने इसका डीओ 15 नवंबर 2023 को फाइनल कर दिया। मतलब नोटिस 6 महीने पहले, फ्रॉड की केस है इसलिए नोटिस भी आ गई और उसका डीओ भी फाइनल हो गया। फिर इसकी अपील फाइल की गई, ध्यान सुनना, फिर आपने इसकी अपील फाइल की और अपीलेट अथॉरिटी या अपीलेट ट्रिब्यूनल ने 10 फरवरी 2025 को यहां पे ऑर्डर दिया कि नहीं नहीं ये फ्रॉड का केस नहीं है, तो case of fraud is not sustainable. नहीं, शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट तो हुआ है, but charges of fraud is not sustainable. यहां तक समझा गया सभी को?
यहां तक सभी को समझ में आया क्या? यस और नो? ठीक है। मतलब फ्रॉड का केस लगाया, हम कोर्ट में गए, कोर्ट में हमें टैक्स तो देना है, शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट हुआ, पर यह प्रूव हो गया कि हमने फ्रॉड नहीं किया था, फ्रॉड नहीं किया था, ठीक है। अब लॉ क्या कहता है, तो ये सेक्शन 73, सेक्शन 75, ओके, क्या कहता है, अगर ए ए या ए टी ये ऑर्डर दे दे कि केस फ्रॉड का नहीं है, केस फ्रॉड का नहीं है, ऑर्डर दे दे, तो वो केस ऑटोमेटिकली 73(1 में कन्वर्ट हो जाएगी। मतलब क्या, सेक्शन 74 की केस अब deem that notice is served under section 73(1), यानी नया नोटिस नहीं जाएगा। सेक्शन 75(2 के तहत जो ओरिजिनल नोटिस 10 जून 2023 को दी गई थी उसे 73 का नोटिस मान लिया जाएगा। अब सेक्शन 73 का नोटिस मान लिया जाएगा तो फिर क्या हो जाएगा, वो 3 साल वाला रिस्ट्रिक्शन आ जाता है। 3 साल वाला रिस्ट्रिक्शन आ जाता है, मतलब क्या, मतलब ये है कि 17-18 का केस अब, अब ये जो है नोटिस की अमाउंट थी 60 लाख रुपए, पर अब वो 73 की नोटिस हो गई, तो 17-18 का जो शॉर्ट पेमेंट नॉट पेमेंट 10 था, ओके, तो last date of serving show cause notice अगर मैं अज्यूम करूं 17-18 यानी उसके एनुअल रिटर्न का डेट मैं अज्यूम करूं थर्टी फर्स्ट दिसंबर, थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2018, तो उसकी नोटिस जो थी वो 30 सितंबर 2021 को जानी चाहिए थी। अब इस नोटिस को मैंने 73 की नोटिस मान लिया, ये तो 23 में गई, मतलब, मतलब ये जस्ट मिनट बेटा, अरे यार सब सही चल रहा है क्या? हाँ, तो अब यहाँ पे ये नोटिस कन्वर्ट होने के वजह से, नोटिस कन्वर्ट होने के वजह से 17-18 हाथ में नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि उसकी डेट निकल चुकी है। 18-19 भी हाथ में नहीं आएगा क्योंकि डेट निकल चुकी है। बस एक ही साल 19-20 जिसमें 20 लाख उतने ही हाथ में आएगा। तो यहाँ पे नई, बस इंपॉर्टेंट है कि आपको नई नोटिस नहीं देंगे, उसी नोटिस को 73 की नोटिस मान लो और फिर जो भी टैक्स हाथ में आता है उतना ही टैक्स दो। हमने तो नहीं कहा आप पूरा 60 दो, क्योंकि अब फ्रॉड का केस तो प्रूव नहीं हुआ। तो फिर जो भी ओके ये नोटिस की डेट जिसके भी एनुअल रिटर्न के 3 साल में पड़ती है उतना उसका टैक्स दे दो। ये समझा क्या आपको? ये समझा क्या बेटा आपको? हाँ, तो यहाँ पे जो 60 लाख का केस था वो 20 लाख पे आ जाएगा। यानी इससे एज अ कंसल्टेंट, वो तो हम समझ चुके हैं कि हम तो प्रोफेशनल है ही, हम प्रोफेशनल है, ओके, बस एग्जाम करना पा, पा, पास करना बाकी है। इसलिए एज अ कंसल्टेंट आपको कह देता हूं कि किसी के अगेंस्ट में फ्रॉड का केस भी लगा होगा, ओके, और तो भी उसको छोड़ना मत, उसको ये केस लेना कि ठीक है हम अगर कोर्ट में प्रूव कर दे फ्रॉड का केस नहीं है तो पेनल्टी भी बच जाएगी। यानी इस बात के लिए केस ले लेना कि कोर्ट में प्रूव करेंगे फ्रॉड का केस नहीं है, तो पेनल्टी भी बच जाएगी और कुछ फिर हाथ से छूट जाएगा तो उतना टैक्स तो बच जाएगा, उतना टैक्स तो बच जाएगा। ओके, समझा होगा तो बोलो स्वाहा। एक मैंने टैक्स केस कैसे हैंडल करना उसका एग्जाम्पल दिया। ओके चलिए, है एक ही लाइन पर बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है ये, यानी इससे आप बहुत कुछ पैसा सामने वाले का बचा सकते हो। ओके नेक्स्ट, वो क्या कहते हैं देखो। ओके उसके बाद में वो कहते हैं order on direction of court, such order shall be issued within two years from the date of communication of direction. कभी कभी कोर्ट क्या करता है, कोर्ट अगर यहाँ पे ऑर्डर फिक्स करता है और टैक्स बढ़ा देता है तो कोर्ट ये कहता है कि भाई ऑफिसर को डायरेक्ट करता है, direction of court, direct officer को डायरेक्ट करता है कि चलो इसका टैक्स बढ़ा दो। तो कोर्ट ने अगर डायरेक्शन दिया होगा तो जिस दिन कोर्ट ने डायरेक्शन दिया वहां से दो साल के अंदर टैक्स का ऑर्डर आपके अगेंस्ट में आ सकता है। ओके अच्छा स्क्रीनशॉट ले, लेने दूं? ठीक है भाई ले ले, स्क्रीनशॉट ले ले। कभी कभी मेरा लेता है क्या तू? किसी भी इसका ही लेता है स्क्रीनशॉट। <laughs> चलो ले लो, ले लो बेटा, स्क्रीनशॉट भी ले लो। तू नहीं तो थारो फोटो भी चालसी, थारो फोटो नहीं थी तो फोटो कॉपी भी चालसे। चलिए अब आ जाओ next, opportunity of being heard aggrieved person को, यानी जब भी आप 73 74 की नोटिस दोगे या डिमांड ऑर्डर फाइनल करोगे तो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देना, उसको हियरिंग भी देना। उसके बाद में adjournment okay up to three times, अगर हियरिंग जो मिलेगी आपको तो तीन बार तक मिल सकती है, मतलब पहला नहीं जम रहा है, दूसरा दूसरा नहीं जम रहा है, तीसरा, पर आपने उसको अपॉर्चुनिटी देना हियरिंग की कि भाई आप जो नोटिस दे रहे हो 73 में 74 में, तो वो क्या रिप्लाई कर रहा है, क्या रिप्रेजेंटेशन दे रहा है, ओके वो देना। और तीन बार तक ये एडजॉर्न कर सकते हो, एक बार नहीं आना हुआ तो दूसरी बार, दूसरी बार नहीं आना हुआ तो तीसरी बार, तीन टाइम तक देना चाहिए। उसके बाद में order should be speaking order होनी चाहिए आपकी। स्पीकिंग ऑर्डर का मतलब होता है क्लियर फैक्ट्स और क्लियर उसमें डिसीजंस आपके होने चाहिए, यानी इतनी क्लीन ऑर्डर होनी चाहिए जब भी आप सेक्शन 73 74 में ऑर्डर दोगे। उसके बाद में amounts to be paid, okay हाँ, amounts to be paid in demand order okay equals to amounts to be paid in show cause notice, यानी लेस देन और इक्वल्स टू। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पॉइंट ये है कि आपके डिमांड ऑर्डर की अमाउंट शो कॉज नोटिस से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कहने जा रहा हूं। ओके, शो कॉज नोटिस में जो आपको टैक्स, इंटरेस्ट और पेनल्टी मांगा गया, ओके, उससे कम हो सकती है, क्योंकि जब नोटिस दी गई तो आपने रिप्रेजेंटेशन दिया और रिप्रेजेंटेशन देने के बाद ऑफिसर कम भी कर सकता है, लेकिन डीओ ज्यादा नहीं होगी, कम होगी। ओके, तो ये ख्याल रखना। If A A T और court modify the amount of tax, modified interest penalty accordingly, यानी अपीलेट अथॉरिटी, अपीलेट ट्रिब्यूनल और कोर्ट ने आगे जाके जो 73 74 की डीओ है ये आगे जाके इसमें टैक्स और बढ़ाया तो अकॉर्डिंगली पेनल्टी भी और इंटरेस्ट भी बढ़ जाएगा। ओके, ये सोच के चलो। उसके बाद में इंटरेस्ट ये मैंडेटरी है। कभी-कभी हो सकता है कि हमारा ऑफिसर जब शो कॉज नोटिस देगा या हमारा ऑफिसर डिमांड ऑर्डर देगा हो सकता है कि उसके अंदर वो इंटरेस्ट का क्लॉज लिखना भूल जाए। अगर वो भूल गया इसका मतलब ये नहीं कि इंटरेस्ट नहीं लगेगा, इंटरेस्ट मैंडेटरी है। यानी हमारे ऑफिसर ने शो कॉज नोटिस में इंटरेस्ट बताया हो या ना बताया हो, डिमांड ऑर्डर में ओके बताया हो या ना बताया हो, इंटरेस्ट लगेगा मतलब लगेगा ही। नेक्स्ट 10 नंबर का, if no DO is issued within 3 years और 5 years then proceeding deemed to be concluded. अगर 3 साल या 5 साल में कोई भी डिमांड ऑर्डर नहीं आई तो अब भगवान भी आपके अगेंस्ट में पैसा नहीं ले सकता। ओके, एंजॉय करो, पार्टी शार्टी करो, यहाँ पावरी हो रही है, ओके तो मजा करना, एंजॉय करना, पार्टी करना बॉस, ओके, या भगवान भी आपसे टैक्स नहीं ले सकता, ठीक है। उसके बाद में if appeal filed by department against the decision of AT और AO court, period between the date of decision of higher authority and lower authority excluded from the show cause notice or demand order. ये लाइन नहीं समझी होगी, चलो तो ये लाइन मैं यहाँ पे ले लेता हूँ। बेस जजमेंट असेसमेंट में भी 5 साल ही है बेटा, अगर बेस जजमेंट असेसमेंट भी देखोगे तो आपका 5 साल ही है। पर ये 11 नंबर का पॉइंट मैं ले लेता हूँ, बड़ा मजेदार पॉइंट है, चलो आ जाओ। हम्म, ये डा-, पहले फोटो ले लो यार, फिर बाद में मुझे याद नहीं रहता है, पहले फोटो ले लो। हम्म, चलिए अब देखो मैं कहना क्या चाहता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे ले लो वी स्मार्ट एकेडमी और दूसरा अदर एकेडमी, ठीक है। वी स्मार्ट एकेडमी पीडी क्लासेस जो है, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, हम एक्चुअली ऐसा नहीं करते हैं, एग्जाम्पल ले रहा हूँ। पीडी क्लासेस जो पीडी पे क्लासेस दिया है, हमने सप्लाई ऑफ गुड्स में क्लासीफाई कर दिया और 12% का जीएसटी लगाया, ओके 12% का जीएसटी लगाया। बाद में डिपार्टमेंट ने नोटिस दिया, मे बी 73 का दिया हो या 74 का दिया हो, तो मेरा जुडिशनल जो ऑफिसर है उसने नोटिस दिया विद इन टाइम लिमिट 3 साल या 5 साल जो भी है, नोटिस दे दिया कि नहीं नहीं भाई आपका सप्लाई गुड्स में नहीं जाएगा, ये पीडी क्लासेस है, डोमिनेंट सप्लाई सर्विस का है और कंपोजिट सप्लाई है, इसलिए पूरा और यहाँ पूरा सप्लाई जो है ये सप्लाई ऑफ सर्विस में जाएगा और 18% का रेट रहेगा। उसकी डीओ भी दे दी और DO as a supply of service final करके उसने 18% का डीओ दिया। वी स्मार्ट एकेडमी अपील में गई और पहली अपीलेबल अथॉरिटी है, अपीलेट अथॉरिटी है कमिश्नर अपील्स, तो मैंने अपील फाइल कर दी और ये अपील में पहला डिसीजन आया, ओके अपीलेट अथॉरिटी का डिसीजन आया कि नहीं नहीं ये सप्लाई ऑफ गुड्स है, अज्यूम करना, एसओजी करना है यहाँ पे, एसओजी, ये सप्लाई ऑफ गुड्स और 12% में, तो यस वी स्मार्ट एकेडमी पहला अपील में केस जीत गया कि यस सप्लाई ऑफ गुड्स 12%, मजा आ गया, स्टूडेंट को बेनिफिट ही बेनिफिट, 6% से आपकी प्राइस स्लैश डाउन, एग्जांपल ले रहा हूं, आपकी प्राइस स्लैश डाउन, ठीक है। तो अब ऐसे सिचुएशन में केस, पर डिपार्टमेंट नहीं माना। डिपार्टमेंट ने आगे हायर अथॉरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल के पास केस फाइल किया। क्यों? क्योंकि it is prejudicial to interest of revenue. Department appellate tribunal के पास गया, अपीलेट ट्रिब्यूनल ने जो है ओके के ऑर्डर दिया कि यहाँ पे ये सप्लाई ऑफ सर्विसेज है और ये एटी परसेंट में जाएगा। ओ तेरी, अब क्या करे, अपीलेट ट्रिब्यूनल ने डिसीजन तो मेरे अगेंस्ट में दे दिया। पहले तो खुशी खुशी हुई, ओके पावरी वगैरह हो गई, पर अब तो जो है यहाँ पे अपीलेट ट्रिब्यूनल का डिसीजन मेरे अगेंस्ट में आ गया। पर इन दौरान यानी अपीलेट अथॉरिटी से लेके तो अपीलेट ट्रिब्यूनल, इसको लगभग डिसीजन को आठ महीना लगा। और ये इस दौरान कुछ चीजें और घटी। क्या चीजें घटी देखो भाई, यहाँ पे एक्सवाइजेड एकेडमी जो दूसरी एकेडमी थी, वी स्मार्ट का देखकर उन्होंने, और ऐसा होता है लोग कर रहे हैं इसलिए अपन भी करते हैं, देखा जाएगा, ऐसे होता है। वी स्मार्ट का देखकर उन्होंने भी पीडी क्लासेस में क्लासीफाई किया, goods sorry PD classes supply goods में क्लासीफाई किया। अब सेम जुरिडिक्शन में था, आगे पुणे में आओगे तो हम सभी एक ही कॉम्प्लेक्स में, प्रेस्टीज पॉइंट सब वहीं मिल जाएगी एकेडमी आपको। उसने भी ट्वेल्व परसेंट में क्लासीफाई किया। उसके बाद में यहाँ पे वो ऑफिसर, ध्यान सुनने का, वो ऑफिसर ने इसके अगेंस्ट में भी नोटिस देके रखा था, यानी वी स्मार्ट के अगेंस्ट में भी दिया था और इसके अगेंस्ट में भी नोटिस देके रख दिया था, एक्स वाई जेड के अगेंस्ट में। लेकिन यहाँ पे ऑफिसर ने जो एक्स वाई जेड के अगेंस्ट में नोटिस दिया था सेवेंटी सेवेंटी थ्री सेवेंटी फोर का, उसकी डीओ फाइनल नहीं की। अब ये ये वाला पॉइंट समझना, उसकी डीओ फाइनल नहीं की। क्यों फाइनल नहीं की? उसने रोक दिया। क्यों? क्योंकि पहला केस वी स्मार्ट जीत गया था कमिश्नर अपील का। तो ऑफिसर ने कहा कि यार अब पहला केस अगर वी स्मार्ट जीत गया है तो ये कमिश्नर अपील का ऑर्डर है यार, मेरे को भी लागू हो जाएगा। अगर मैं इसका डीओ कैसे फाइनल करूं, अगर इसका भी डीओ फाइनल कर दूंगा तो ये भी कहेगा कि भाई केस अब वी स्मार्ट के फेवर में, ये भी अपील फाइल करेगा, अननेसेसरी टाइम वेस्ट हो जाए। तो इसने केस को हेल्ड कर दिया, मतलब वहां रोक दिया। क्यों? क्योंकि ये ऑफिसर ने देखा कि आगे भी अपील फाइल हुई है, आगे ये अपील, तो इसने केस को रोक के रखा, शोकॉज नोटिस के पास डीओ फाइनल नहीं किया। लेकिन क्या हुआ इन दौरान, यहाँ पे जो आठ नौ महीने लगे या हो सकता है दो साल भी लग जाए, ये पीरियड में, ये ओके ध्यान से सुनिएगा, ये पीरियड जो है, ये पीरियड में ये रुका रहा नोटिस देने के बाद अगेंस्ट एक्स वाई जेड। मैं अगेंस्ट एक्स वाई जेड की बात कर रहा हूं, यहां तक समझ में आ रहा है कि मैं जो कह रहा हूं, यहां तक समझ में आया कि मैं जो कह रहा हूं, ठीक है। तो इस घटना में ये जो है ये पीरियड के लिए रुका रहा, डीओ फाइनल नहीं की। अब यहां जैसे अपीलेट ट्रिब्यूनल ने कहा कि नहीं नहीं वो सप्लाई ऑफ सर्विस और 18% में जाएगा, ये ऑफिसर बड़ा खुश हो गया कि यस यस यस, अब तो वी स्मार्ट को भी नहीं छोड़ूंगा और एक्स वाई जेड को भी नहीं छोड़ूंगा, ओके केस मेरे फेवर में आ गई हायर अथॉरिटी की। अब ये जो है जब एक्स वाई जेड के अगेंस्ट में ऑर्डर फाइनल करने गया तो जो तीन साल का टाइम पीरियड है वो निकल चुका था, क्योंकि वो ये केस का वेट कर रहा था। तो जो तीन साल का टाइम पीरियड है कि जिसमें डीओ फाइनल होनी चाहिए थी, फ्रॉड नहीं हुआ था, ओके ये ये अलग अलग इंटरप्रिटेशन का मैटर था, फ्रॉड नहीं था, हमने सब डिक्लेयर किया हुआ है। तो तीन साल का टाइम पीरियड निकल गया। अब ये सोच रहा है कि अरे यार ओके ये केस के लिए वेट कर रहा था मैं, और ये केस के लिए मैं भी यहाँ पे इन दौरान जो है वेट करते करते इसका जो टाइम पीरियड है एनुअल रिटर्न से तीन साल डीओ का वो निकल रहा है। तो गवर्नमेंट अब आ गई, तथास्तु बेटा, ओके डर मत डर मत, ये टाइम पीरियड जो निकला है जिसके वजह से तेरा डीओ नहीं दे पा रहा है क्योंकि तीन साल खत्म हो गए, ओके बेटा डर मत, ओके अपने ही डिपार्टमेंट को गवर्नमेंट कहती है तथास्तु, जो टाइम पीरियड इसमें गया, मे बी आठ महीना गया होगा, दो साल गया होगा, वो तेरे डिमांड ऑर्डर से एक्सक्लूड कर दिया जाएगा। एक्सक्लूड कर दिया जाएगा मतलब उतना एक्स्ट्रा टाइम गिना जाएगा फॉर डिमांड ऑर्डर, उतना एक्स्ट्रा टाइम गिना जाएगा फॉर डिमांड ऑर्डर। समझा कि नहीं समझा, जोर से बोलो। अब सर वो तो गलत है, अब गलत है तो गवर्नमेंट है भाई, गवर्नमेंट कहेगी कि भाई वो वेट कर रहा था, वो वेट कर रहा था, तो जितना टाइम इधर गया उतना टाइम तेरे को और एडिशनल मिल जाएगा फॉर डिमांड ऑर्डर, वो एक्सक्लूड किया जाएगा। तो जब भी लोअर अथॉरिटी का केस और हायर अथॉरिटी का केस इसके पीरियड में, मैं भी appellate tribunal to A to AT, AT to high court या high court to supreme court, और केस हायर अथॉरिटी के पास पड़ी हुई है, तो जितना टाइम उसके पीरियड में गया उतना टाइम का उतना उतना पीरियड जो है आपके डीओ या शो कॉज नोटिस जो टाइम लिमिट दिए उसमें से एक्सक्लूड किया जाएगा। समझा होगा तो ठीक, नहीं तो डायग्राम आपके सामने है। देखो वो क्या कहते हैं फिर से, if appeal is filed by department against the decision of AT, AA court जो भी है, period between the date of decision of higher authority and lower authority excluded from the period of show cause notice and demand order. I hope आपको समझा होगा। नेक्स्ट, इफ एनी अमाउंट, ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, if any amount of self assessed tax in return और amount of interest remains unpaid, recovery section 79 में जाएगी। यहाँ एक टेक्निकल डिफेक्ट थी जो फाइनेंस एक्ट 21 ने अमेंड कर दिया है उसको। आ, ये था कि एनी, देखो टेक्निकल डिफेक्ट क्या थी बता दो। If any amount of self assessed tax in return, okay, in return is unpaid, ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि रिटर्न में जो टैक्स असेस किया वो अनपेड रहेगा, क्योंकि तुम्हारा रिटर्न अपलोड ही नहीं होता है ओके विदाउट पेमेंट। इसलिए अभी फाइनेंस एक्ट 21 ने इसको अमेंड ऐसा किया कि इन रिटर्न वर्ड निकाल के इन जीएसटीआर वन उन्होंने डाला, इन आईएफएफ या जीएसटीआर वन, तो जीएसटीआर वन उन्होंने डाला। तो अभी आपको नवंबर के लिए भी ये इंटरप्रेट करके चलना है क्योंकि वो एक ड्राफ्टिंग मिस्टेक थी। तो इन रिटर्न के जगह जो आपने सेल्फ असेस किया इन जीएसटीआर वन, इन जीएसटीआर वन जो है, इवन दो अमेंडमेंट बाद में आई, Okay, even though GSTR one amendment बाद में आया, पर पहले से लोग ऐसा इंटरप्रेट करते थे कि जीएसटीआर वन में आपने जो सेल्फ असेस किया है और वो आपने नहीं पे किया तो उसकी नोटिस वोटिस नहीं आएगी, वो सीधा रिकवरी के लिए जा सकता है। सेल्फ असेस टैक्स सीधा के सीधा सेक्शन 79 में रिकवरी के लिए जा सकता है। और लास्ट, ये पेनल्टी अंडर सेक्शन 73 74 इंपोज, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Then no other penalty applies. अगर आपने सेक्शन 73 74 की 15%, 25%, 50% फ्रॉड के केस में या उधर 10% अदर देन फ्रॉड के केस में ये अगर पेनल्टी देते हो तो इस एक्ट में और कहीं पे भी आपको पेनल्टी नहीं लगेगी। बहुत अच्छा प्रोविजन है भाई, आइदर इधर या आगे जो पेनल्टी की प्रोविजन बताओगा नेक्स्ट चैप्टर में 122, 124, 125, तो वो अगर यहां दे दिया तो फिर वहां नहीं लगेगा। ये स्टेटमेंट मैं बार बार यूज करूंगा तो अच्छे से पढ़ना। ओके, डेट ऑफ रिटर्न से होगा ना बेटा। 132 में पेनल्टी है ही नहीं बेटा, 132 में प्रोसिक्यूशन है, प्रोसिक्यूशन है। पेनल्टी 122, 123, 124, 129, 130 में है, ठीक है, डन। तो ये 13 बातें लर्न करके जाना, जब भी नोटिस हो तो ये 13 बातें लर्न करके जाना, इसके ऊपर केस स्टडी आ सकती है। मैंने एक एक पॉइंट अच्छे समझाने की कोशिश की है, आप बाकी तो रेगुलर बुक से, क्योंकि मैंने समरी लिया तो रेगुलर बुक से आप बाकी पढ़ सकते हो। चलो 75 हो गया, 76 भी हो गया ऊपर हमारा। तो देखो एक बार सेक्शन लर्न करना है तो आप लर्न कर सकते हो, थोड़ा ध्यान दोगे तो सेक्शन भी लर्न हो जाएगा, मैपिंग तैयार हो जाएगी। 73, 74, 76 ये तीन केसेस, 75 हमारा हो गया। कोशिश करो आके बंद करो, एक सेकंड के लिए आके बंद करो, कोशिश करो। 70 लर्न हो जाएगा सेक्शन 73, मैपिंग तैयार हो जाएगी 73, 74, 76, इधर 75 हो रहा है तैयार मैपिंग, यस और नो? हम्म, अब आ जाओ सेक्शन 77 पे, अब आ जाओ फटाफट, अब जहां जहां जरूरत होगी वहीं एक्सप्लेन करूंगा डिटेल में। आ, अब देखो यहाँ पे नहीं, ये चार्ट में इतना अच्छा मैपिंग कर सकते हो ना आप, असेसमेंट, अरे वो इतना बढ़िया है, सेक्शन कैसे याद रह जाएंगे। ओके, वैसे तो आपको सेक्शन 34 तक तो मैंने याद ही करवाया है, रिटर्न और इनवॉइस तक, debit note credit note section 34 था। उसके बाद में सेक्शन 50 इंटरेस्ट, 51, 52 टीडीएस टीसीएस भी याद हो जाएगा। 54 से लेके तो 58 तक रिफंड में मैं याद करवा लूँगा। 59 से भी आपको याद हो सकता है। 59 में ओके सेल्फ असेसमेंट, पहला सेल्फ असेसमेंट, फिर प्रोविजनल असेसमेंट 60, 61 स्क्रूटिनी असेसमेंट, 62 रिटर्न दिया पर बेस जजमेंट, और 63। बेटा लैगिंग हो रहा है कि क्लियर आ रहा है?
हम्म, तो आप ये चाहो तो ये सेक्शन भी अच्छे से याद रख सकते हो, ठीक है। अ, उसके बाद में 77 देख लो, चलो आप फटाफट आ जाओ। ओके, यहाँ पे 77 पे आ जाते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि कोई टैक्स जो आपने समझ लो, अ, इन जो टैक्स, अ, गलत क्लासिफिकेशन हो गया, nature of supply, intrastate supply था तो वो इंटरस्टेट में क्लासीफाई करके आपने आईजीएसटी दे दिया, जबकि आपने देना था सीजीएसटी और एसजीएसटी या वाइस वर्सा। तो वो केस में आपको जो है ओके ये जो टैक्स रॉन्गली पे हुआ वो आपको गवर्नमेंट को पे करना पड़ता है और जो पुराना टैक्स है वो आपको रिफंड मिल जाता है। एग्जाम्पल के तौर पे आपने आईजीएसटी दे दिया, रियल केस में आपने सीजीएसटी और एसजीएसटी देना था उस ट्रांजेक्शन का, अ, उस ट्रांजेक्शन का सीजीएसटी और एसजीएसटी देना था, पर आपने आईजीएसटी दे दिया, तो फिर क्या होगा कि आपको नया आईजीएसटी और सीजीएसटी देना पड़ेगा, क्योंकि एक्चुअल जो सी, अ, नया सीजीएसटी और एसजीएसटी देना पड़ेगा, एक्चुअल वो था, और जो आपने अर्लियर दिया है उसका रिफंड मिल जाएगा। पर यहाँ पे आपको इंटरेस्ट पेनल्टी कुछ भी नहीं लगेगी, आपको सिर्फ, अ, जो रॉन्गली असेस हुआ वो पे कर दो और पुराना जो पे किया उसका रिफंड क्लेम कर दो, दैट्स ऑल, ठीक है। अ, वीडियो प्रॉब्लम नहीं है बेटा, अ, आप क्लोज करके वापस चालू करो, बाकी किसी को नहीं आ रहा है और मेरे सामने भी चालू है, नहीं आ रहा है वीडियो प्रॉब्लम बेटा, बहुत क्लियर आ रहा है। चलो उसके बाद में सेक्शन 78 और 79, ठीक है। अब 78 और 79, अब सवाल ये था कि सर नोटिस आई, ओके समझ लो, एग्जाम्पल लो, हम्म, एक मिनट, यहाँ पे समझ लो मेरे पास नोटिस आई, मैंने फाड़ के फेंक दिया, जाओ जो करना है कर लो। उसके बाद में डिमांड ऑर्डर आई, डिमांड ऑर्डर भी फाड़ के फेंक दिया, जो करना है कर लो। अब क्या, कुछ भी नहीं, जाओ मुझे कुछ भी नहीं करना है। तो, तो गवर्नमेंट क्या बैठे रहेगी? गवर्नमेंट 78 79 के एक्शन लेगी रिकवरी के आपके अगेंस्ट में, और रिकवरी इस मोड से किया जाएगा। ओके, पहला देखो सेक्शन 78 क्या कहते हैं, any amount payable by taxable person in order, in order pass under this act shall paid within a period of 3 months from the date of service of order, failing which recovery proceeding shall be initiated. मतलब क्या, यहाँ पे कोई भी ऑर्डर दी होगी, 73 की ऑर्डर दी होगी, 74 की ऑर्डर दी होगी या 76 की ऑर्डर दी होगी, या इस एक्ट में आगे सेक्शन 122, 125, 129, 130 में कोई भी ऑर्डर दी होगी जिसमें आपको टैक्स देना है, पेनल्टी देना है या कोई भी ड्यू देना है, वो आपको 3 महीने के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो 3 महीने के अंदर देना पड़ेगा। अगर आपने इस एक्ट में जब भी आपको डिमांड ऑर्डर से पैसा मांगा और आपने 3 महीने में नहीं दिया तो फिर सेक्शन 79 इनिशिएट हो जाएगा। ओके, प्रॉपर ऑफिसर जो अपने ड्यूज है वो कैसे क्लियर करेगा, तो उसके पास 6 ऑप्शंस हैं और ये 6 ऑप्शन में वो अपने ड्यूज आपसे क्लियर कर सकता है।
पहला वाला ऑप्शन क्या, तो आपके कोई रिफंड निकलते हैं, रिफंड चैप्टर में भी पढ़ा होगा, आपके कोई रिफंड निकले होंगे पुराने एक्सपोर्ट्स के वगैरह, तो उसमें से पैसा डिडक्ट कर लिया जाएगा, यानी reduction of dues from the amount payable by tax authorities to such person, यानी कोई रिफंड होगा तो डिडक्टेड फ्रॉम द रिफंड, ये पहला तरीका। दूसरा, recovery by way of detaining selling of any goods belonging to such person, आपके कोई गुड्स जब्त कर लिए गए होंगे तो उसको सेल करके जो पैसा मिलेगा ओके उससे भी रिकवर किया जा सकता है। रिकवरी फ्रॉम थर्ड पर्सन, आपका पैसा किसी और के पास होगा, बैंक के पास है या आपका पैसा इंश्योरेंस कंपनी के पास है, आपका पैसा आपने लोन किसी थर्ड कंपनी को दिया होगा, तो उसको भी डिपार्टमेंट नोटिस देके कह सकता है कि भाई पैसा जो है ओके वो हमें देना है, ओके इसको नहीं देना है, तो उसको भी नोटिस जा सकती है। Recovery from third person from whom money is due और मे बिकम ड्यू। अब मनी इज ड्यू और मे बिकम ड्यू का मतलब क्या हुआ? मे बिकम ड्यू का मतलब ये हुआ यहाँ पे कि अब कोई समझ लो एफडी मैच्योर्ड होने वाली, अभी नहीं हुई पर एक साल बाद मैच्योर्ड होने वाली है, तो डिपार्टमेंट बैंक को बोलेगा कि भाई पैसा हमें देने का एफडी का। May become due to such person और और recovery from person who hold और any subsequently hold money from such person. उसके बाद में डिटेन्स is movable immovable property, मतलब क्या, ओके, ये भी एक तरीका रिकवरी का कि आपकी सभी मूवेबल, आपकी कार, आपकी बाइक, मूवेबल प्रॉपर्टी और आपकी इमूवेबल प्रॉपर्टी, आपका घर वगैरह सब जब्त कर लिया जाएगा और आपने अगर पैसा नहीं दिया तो वो भी सेल कर देंगे ऑक्शन में। यानी जब्त करने के बाद तीस दिन वेट करेंगे और तीस दिन में आपने पैसा नहीं दिया तो वो भी सेल कर देंगे। हाँ, रिकवरी फ्रॉम थर्ड पर्सन में डेटर्स भी कवर हो सकता है। उसके बाद में नेक्स्ट तरीका, prepare a certificate of dues. अब एक तरीका ये भी है कि एक सर्टिफिकेट बनाया जाएगा, ओके, सर्टिफिकेट ऑफ एक्शन कहते हैं इसे। एक सर्टिफिकेट बना के कलेक्टर को दे दिया जाएगा कि ये बंदे से इतना पैसा कलेक्ट करना है भाई, कलेक्ट करके दो। तो वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जहाँ टैक्स पेयर का बिजनेस प्लेस है या घर है या जो भी है, ओके, बिजनेस या वेयर ही रिसाइड या जहाँ उसकी प्रॉपर्टी है, वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर पुलिस प्रोटेक्शन में उसकी सब प्रॉपर्टी जब्त करके उसको ऑक्शन में सेल करके पैसा रिकवर करेगा, ओके, जो टैक्स का पैसा है। By way of making application to magistrate who in turn shall proceed to recover the amount as a fine imposed by him. Magistrate को वो एप्लीकेशन देगा कि इनसे पैसा रिकवर करना है और मैजिस्ट्रेट वो रिकवर करके देगा। और last by enforcing bond और instrument executed under this act rules और रेगुलेशन। तो ऐसे सात मोड है रिकवरी के, ओके, इसमें से कोई भी मोड वो यूज कर सकते हैं और आपके अगेंस्ट में रिकवरी कर सकते हैं। मैंने बहुत अच्छी समरी बना के रखी है, इतना ही लर्न करके जाना बस, दैट्स इनफ। ये रिकवरी के सेवन मोड्स हैं। For the purpose of this section, the word person shall include distinct person as referred under section 25 4. ठीक है। Section 80, payment of tax and other amount in installment. Okay, समझ लो मेरे अगेंस्ट में डिमांड ऑर्डर आ गई। ओके, समझ लो यहाँ पे डिमांड ऑर्डर आ गई मेरे अगेंस्ट में। अगर डिमांड ऑर्डर आ भी जाती है तो क्या मुझे इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी मिलेगी क्या? तो वो कहते हैं यस, आपको इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी मिलेगी। ओके, लेकिन आ, ये जो है Other than self assessment tax, लेकिन अगर आपने खुद ही सेल्फ असेस किया है और गवर्नमेंट को नहीं दिया, उसको इंस्टॉलमेंट नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने पैसा ले लिया है कस्टमर से, ओके, तो उसको इंस्टॉलमेंट नहीं मिलेगा। Other than self assess tax होगा तो वो सिचुएशन में इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी मिलेगी और 24 मंथ का इंस्टॉलमेंट आ सकता है और आपको इंटरेस्ट भी लगेगा, आपको इंटरेस्ट भी लगेगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है, इंटरेस्ट भी लगेगा। लेकिन अगर हमने अगर आपको इंस्टॉलमेंट बना के दी 12 महीने की, 18 महीने की या मैक्सिमम 24 मंथ्स की, और इंस्टॉलमेंट का कोई भी ड्यू आप नहीं दे पाए टाइम पे, तो आपकी बची हुई इंस्टॉलमेंट फैसिलिटी विड्रॉ कर ली जाएगी और बचा हुआ पैसा आपको इमीडिएट देना पड़ेगा। चलो, ये सेक्शन 80 हुआ। उसके बाद में 81, transfer of property to be void in certain cases. समझ लो आपको समझ गया, यहाँ पे टैक्स पेयर को समझ गया कि उसके अगेंस्ट में केस लगती है, उन दौरान उसने क्या किया कि अपनी प्रॉपर्टी किसी को बेच दिया, किसी के नाम पे ट्रांसफर कर दिया और what it may be. तो सेक्शन 81 कहता है कि आप क्या बेवकूफ समझ के रखेंगे गवर्नमेंट को, यानी अगर आपके अगेंस्ट में कोई चार्ज क्रिएट हो गया और बाद में आपने प्रॉपर्टी ट्रांसफर की, तो जिसको ट्रांसफर की उसको उससे भी, यानी उस प्रॉपर्टी से भी पैसा रिकवर किया जाएगा, वो ट्रांसफर वॉइड माना जाएगा। Transfer of property to be void in certain cases where a person after any amount become due from him, यानी ड्यू क्लियर हो गया, उसके अगेंस्ट में नोटिस डिमांड ऑर्डर आ गई, ओके, और कितना लेना है वो फिक्स हो गया, with the intention of defrauding the government revenue, create the charge on the part of with property belonging to him or his possession. मतलब क्या, इस एक्ट में कोई भी नोटिस उसके अगेंस्ट में दी गई होगी या डिमांड ऑर्डर उसके अगेंस्ट में दी गई होगी, ध्यान सुनना, नोटिस या डिमांड ऑर्डर उसके अगेंस्ट में दी गई होगी और बस गवर्नमेंट के गवर्नमेंट के साथ डिफ्रॉडिंग, मतलब उसको गवर्नमेंट के साथ पैसा नहीं देना था तो अपना पूरा असेट किसी को बेच दिया, किसी के नाम पे कर दिया, ओके, तो property belonging to him or his possession by way of sale, mortgage, exchange or any other mode of transfer or any of his property in favor of any other person, such charge transfer void, ये void रहेगा as against the claim irrespective of any tax other sum payable by said person. इस ट्रांसफर को void माना जाएगा, लेकिन उसको एक प्रोविजो है, such charge या transfer not be void, void नहीं माना जाएगा if made adequate consideration in good faith, मतलब जो लेने वाला है उसने एडिक्वेट कंसिडरेशन में लिया, गुड फेथ में लिया, without notice of pendency of such proceeding, मतलब जो लेने वाला है उसको बिल्कुल भी नहीं पता था कि इसके अगेंस्ट में कोई प्रोसीडिंग लगी है, without notice of such tax and other sum payable by said person और with the previous permission of proper officer, मतलब उसको नहीं पता था कि इसके अगेंस्ट में केस लगी है या इसका कोई ड्यूज बाकी है, या फिर उसको पता होगा तो उसने ऑफिसर को बोल के कि सर आपके ड्यूज है लेकिन मैं इसको खरीद रहा हूँ, क्योंकि इसको इसलिए खरीद रहा हूँ क्योंकि आपके ड्यूज पे करना बाकी है, ओके, तो मेरे पैसों से आपका ड्यूज पे करेगा, ये मुझे अंडरटेकिंग दे रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में फिर वो वैलिड रहेगा अगर आपने ऑफिसर के परमिशन से किया था। Now next section 82, tax to be first charge on the property, मतलब क्या कि अब ये अच्छा है कि यहाँ पे जब भी कोई आपका अगेंस्ट में ड्यूज निकलेंगे, समझो विजय माल्या, ओके, नीरव मोदी, अब पुरानी बातें हो गई है, सहारा वगैरह, इनके अगेंस्ट में ड्यूज निकले तो जीएसटी का चार्ज फर्स्ट चार्ज रहेगा, यानी जब भी पैसा रिकवर होगा तो जीएसटी का पैसा पहले रिकवर होगा, बाद में इनकम टैक्स, बाद में कोई अदर एक्ट होगा, okay, except okay insolvency and bankruptcy code 2016। हाँ, अगर यहाँ पे आईबीसी जो है, ओके, आ, ये कोड के तहत, आईबीसी कोड के तहत कोई रिकवरी होगी तो बात अलग है, अदरवाइज फर्स्ट चार्ज जो है वो जीएसटी का रहेगा। 84 तो कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर वो कोर्ट से टैक्सेस एनहांस होते हैं तो अकॉर्डिंगली ऑर्डर भी एनहांस हो जाएगी, पेनल्टी इंटरेस्ट भी एनहांस हो जाएगी, ठीक है। इम्प्रिजनमेंट सेक्शन वन, इम्प्रिजनमेंट के लिए सेक्शन 132 ही पढ़ना है। ओके, इम्प्रिजनमेंट के लिए यहाँ पावर नहीं है, वो 132 में ही जाएगा। डन। तो इस तरह से हमने हमारा ये चैप्टर खत्म किया।
डिमांड एंड रिकवरी, इससे रिलेटेड क्या अमेंडमेंट्स हुई है, चलिए हम डिस्कस करेंगे। देखो बेटा, सेक्शन 73 और 74 issue of show cause notice, यानी हम पहली जो अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड देते हैं, 73 था अदर देन फ्रॉड और 74 था with intention to evade the payment of tax या फ्रॉड। ओके, उसमें सबसे लास्ट में एक एक्सप्लेनेशन था, मैंने मेरे नोट्स में ऐसे बॉक्स में दिया है, सबसे लास्ट में एक एक्सप्लेनेशन था और ये एक्सप्लेनेशन बड़ा रिलीफ देता था। ये एक्सप्लेनेशन क्या कहता है देखो, where notice under the same proceeding is issued, the main person liable to pay tax and some other person, the such proceeding against the main person have been concluded under 73-74, the proceeding against all other person liable to penalty under section 122, 125, 129, 130 deemed to be concluded. इसका मीनिंग क्या था और इसमें अमेंडमेंट क्या हुई, इंपॉर्टेंट है फॉर एग्जाम पर्पस, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए, ये अच्छे से पढ़ के जाना, छोटा सा केस स्टडी इसके ऊपर आ सकता है। अगर आपने 73 के तहत 30 दिन में पे कर दिया, प्रोसीडिंग कंक्लूड कर दी, कोई पेनल्टी नहीं लगी, या सेक्शन 74 में, आई रिपीट सेक्शन 74 में आपको टाइम दिया गया 30 दिन में पे कर दो, ऑर्डर के 30 दिन में पे कर दो, पेनल्टी इतना दे के खत्म कर दो, 15%, 25%, 50% दे के खत्म कर दो, आपने विद इन टाइम पे कर दिया और आपकी प्रोसीडिंग कंक्लूड हो गई, जो मेन टैक्स पेयर है उसकी प्रोसीडिंग कंक्लूड हो गई। तो अब क्या हुआ कि गवर्नमेंट जो मेन टैक्स पेयर है उसको तो छोड़ती नहीं, उसके साथ साथ जो अदर लोग इन्वॉल्व है, ओके, तो proceeding against all all the person liable to penalty, other लोग कौन इन्वॉल्व है, ट्रांसपोर्टर इन्वॉल्व है, बायर इन्वॉल्व है, वेयरहाउस कीपर इन्वॉल्व है, तो उस पर भी सेक्शन 122, 125, 129 या 130 में पेनल्टीज लगाती है। आई रिपीट 122, 125, 129 और 130 में पेनल्टीज लगाती है। ओके, और वो पेनल्टीज कि भाई हमने मेन कल्प्रिट को तो पनिश किया ही है, साथ साथ में उसके साथ जो भी मिली भगत में इन्वॉल्व थे उनको भी हम परेशान करेंगे, हम उनको भी पेनल्टी लगाएंगे। लेकिन ये एक्सप्लेनेशन जो था वो बहुत बड़ा रिलीफ देता था, और रिलीफ ये देता था, ध्यान सुनिएगा, रिलीफ ये देता था एक्सप्लेनेशन कि अगर मेन जो कल्प्रिट है उसकी प्रोसीडिंग कंक्लूड हो गई 73 74 में, आई रिपीट, उसकी प्रोसीडिंग कंक्लूड हो गई सेक्शन 73 74 में, तो फिर अदर पर्सन के अगेंस्ट में जो 122, 125, 129 और 130 के तहत एक्शन ली गई, तो इन कानून के तहत उसकी इन दफाओं के तरफ, ओके, दफाओं के तहत उनके अगेंस्ट में एक्शन लिया गया, वो भी डीम टू बी कंक्लूड माना जाएगा, मतलब उनको भी छोड़ दिया जाएगा, ओके, उनके अगेंस्ट में कोई भी एक्शन नहीं ली जाएगी। चलो बहुत अच्छी बात है, उनको भी छोड़ दिया जाएगा ना। अब इसमें अमेंडमेंट क्या हुई? अमेंडमेंट ये हुई कि जो 129 और 130 का रिलीफ था अदर लोगों को, वो निकाल दिया गया। मतलब, मतलब ये हुआ कि अब मेन जो कल्प्रिट है, मेन कल्प्रिट का अगर प्रोसीडिंग कंक्लूड होगा तो अदर पर्सन में ली गई एक्शन 122 की कंक्लूड होगी, 125 की कंक्लूड होगी, लेकिन 129 और 130 के तहत जो भी पेनल्टी और फाइन लगाई जा रही है वो कंक्लूड नहीं होगी, वो लग के रहेगी। और आगे मैं सेक्शन 129 और 130, आई रिपीट 129 और 130 की, उसमें भी कुछ अमेंडमेंट्स हुई है, उसके बारे में भी <clears throat> आपके साथ डिस्कशन करूंगा। तो इंपॉर्टेंट क्या हुआ ये अमेंडमेंट में, जो detention, seizure, confiscation of goods and conveyance in transit, a separate proceeding for recovery of tax and penalty, recovery of tax and penalty initiate होगी, उससे कोई भी रिलीफ नहीं मिलेगा। Very very important provision, I repeat, very very important provision. Okay, मतलब पहले ये बहुत बड़ा रिलीफ था, ओके, ट्रांसपोर्टर के लिए, वेयरहाउस कीपर के लिए, क्योंकि अगर ट्रांजिट में माल रोका गया तो वो केस में 129 के तहत पेनल्टीज लगती है, 130 के तहत कॉन्फिस्केशन फाइन लगती है, तो वो भी रिलीफ मिलता था, लेकिन अब वो रिलीफ नहीं मिलेगा। गवर्नमेंट बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट हो चुकी है। ठीक है, चलिए, तो ये एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट ये चैप्टर में हुई। नेक्स्ट एक अगेन इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट ये चैप्टर में डिमांड एंड रिकवरी में, वो क्या, सेल्फ असेस टैक्स। ठीक है, notwithstanding to anything contained in section 73 74, ये सेक्शन 75 12 है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं। Notwithstanding to anything contained in section 73 and 74, where any amount of self-assessed tax in accordance with the return furnished under section 39 remains unpaid either wholly or partly, or any amount of interest payable on such tax remains unpaid, the same shall be recovered, same shall be recovered under the provision of section 79.
And same shall be recovered under the provision of section 79। ठीक है, अब ये क्या कहा है इन्होंने? इन्होंने ये कहा है कि अगर 73 74, ध्यान से सुनिएगा, 73 74 notwithstanding to anything containing 73 74, मतलब 73 74 की कोई भी प्रोविजन लागू नहीं होगी। अगर लागू नहीं होगी, थोड़ा सिंपल वे में समझाऊंगा, पहले मैं इसके लीगल जॉर्गन्स की टेक्नोलॉजी समझा, समझा देता हूं। पहला सवाल कि सर जैसे 73 74 में नोटिस के 30 दिन में दे दो, फिर डिमांड के 30 दिन में दे दो, तो पेनो-, 73 में तो पेनल्टी नहीं लगती है अगर आपने विद इन टाइम दे दिया, मतलब थ-, 30 डेज के अंदर दे दिया या वॉलेंट्री खुद होके दे दिया तो आपको पेनल्टी नहीं लगती है, पेनल्टी नहीं लगती है। और से, अ, 74 में अगर आपने विद इन टाइम दे दिया तो पेनल्टी में डिस्काउंट्स मिल जाते हैं आपको, पेनल्टी 15%, 25% या 50% ऐसी पेनल्टी लगती है। ठीक है, लेकिन गवर्नमेंट का एक मैसेज जो सेक्शन 75(12 में बहुत क्लियर है, और वो क्या है, गवर्नमेंट ने टैक्स को दो चीजों में बांटा है। एक ऐसा टैक्स जो आपने नहीं दिया और असेस भी नहीं किया, हो सकता है फ्रॉड हो, हो सकता है अदर देन फ्रॉड हो, लेकिन दिया भी नहीं और असेस भी नहीं किया, तो वो केस में हम आपको सारी रियायतें देने के लिए रेडी है। 73 में हमारी नोटिस आएगी, अगर अदर देन फ्रॉड होगा तो वॉलंटरी दे दो, कोई पेनल्टी नहीं, 30 दिन के अंदर दे दो, कोई पेनल्टी नहीं। आपने नहीं दिया तो फिर वो भी मैक्सिमम पेनल्टी उन्होंने, अ, कि यहाँ पे 10% ऑफ टैक्स वगैरह फिक्स किया है, ठीक है, और 10,000 विच इज हायर। और फ्रॉड होगा तो वॉलंटरी दे दो तो पेनल्टी पंद्रह ही परसेंट, तीस दिन में दे दो तो 25%, ऑर्डर की 30 दिन में दे दो तो 50%, ऐसी पेनल्टी। ये कब? जब आपने खुद असेस नहीं किया, ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन और स्क्रूटिनी में पता चला, तो गवर्नमेंट उस पे, उस पे रियायत देने के लिए गवर्नमेंट रेडी है, उस पे गवर्नमेंट आपको थोड़ा ढीला छोड़ने के लिए रेडी है। लेकिन गवर्नमेंट कहां स्ट्रिक्ट हो रही है? गवर्नमेंट कह रही है कि अगर आपने सेल्फ असेस किया और सेल्फ असेस करके नहीं दिया, मतलब छुपाओ तो पूरा छुपाओ तो हम रियायत देंगे, लेकिन बता के छुपा नहीं रहे हो, बता के नहीं पे कर रहे हो, तो यार तुम्हारी हिम्मत तो बहुत बढ़ रही है। अरे बता भी रहे हो, डेयरिंग देखो तुम्हारा, बता भी रहे हो कि असेस हो गया टैक्स, हम असेस कर रहे हैं और उसके बाद आप पे नहीं कर रहे हो, तो यहां गवर्नमेंट स्ट्रिक्ट हो जाती है। और यहां गवर्नमेंट कहती है कि भाई अगर वो सेल्फ असेस टैक्स होगा तो notwithstanding to anything contained in 73 74, मतलब 73 74 की कोई भी रियायत आपको नहीं मिलेगी। अगर आपका सेल्फ असेस टैक्स होगा और आपने नहीं दिया होगा तो डायरेक्ट रिकवरी हम 79 की चालू करेंगे। थोड़ा उसको इस चार्ट में समझ लेते हैं। मैंने ये चार्ट दिया था आपको नोट्स में कि <clears throat> नॉर्मली जो 7311 की पेनल्टी है, अगर आप बुक में पढ़ोगे तो वो ये है कि केस अदर देन फ्रॉड का है, I repeat, case other than fraud का है और आपने within 30 days from, okay, within 30 days tax नहीं दिया फ्रॉम ड्यू डेट और एक्सेट्रा, तो आपको 10% ऑफ टैक्स और 10,000 विच इज आया, ये पेनल्टी लग जाती है अगर आपने नहीं दिया सेल्फ असेस टैक्स। ठीक है, ये सेक्शन 7311 कहता है। आई होप यू अंडरस्टूड। 7311 कहता है। इसमें हमने एक क्लैरिफिकेशन भी देखा था, क्योंकि सेल्फ असेस टैक्स के बारे में गवर्नमेंट बहुत क्लियर है। इसमें एक हमने क्लैरिफिकेशन भी देखा था। मैंने अभी आपको एक चीज बताई कि अगर आपने सेल्फ असेस किया ही नहीं, not self assess also not paid within 30 days, तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर आपको रियायतें मिल जाएगी 73(6 की। अगर आपने वॉलेंट्री पेमेंट कर दिया तो कोई पेनल्टी नहीं, 30 दिन के अंदर पेमेंट कर दिया तो कोई पेनल्टी नहीं। ओके, क्योंकि देखो ये फ्रॉड का केस तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे मतलब 73 में अगर आप दे रहे हो, क्योंकि सेक्शन 73 का केस है, अदर देन फ्रॉड का केस है, अदर देन फ्रॉड के केस में आप पेनल्टी से बच सकते हो। अगर आपने सेल्फ असेस नहीं किया और 30 दिन में नहीं दिया तो नोटिस आ जाएगी, और नोटिस में आपने बाद में वॉलेंट्री पे किया, आपने बाद में वॉलेंट्री पे किया तो वो सिचुएशन में आपको कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। थोड़ा उसको और सिंप्लीफाई करूंगा। लेकिन अगर आपने सेल्फ असेस कर लिया और आपने ड्यू डेट के 30 दिन में नहीं दिया, ड्यू डेट के 30 दिन में नहीं दिया, तो इसको ऐसा समझो, यहां पे दो सिचुएशन, सिचुएशन 1 और थोड़ा सिंप्लीफाई करता हूं आपको समझाने के लिए। For the month of April आप मंथली स्कीम में हो और for the month of April आपकी ड्यू डेट जो आ रही है ये ट्वेंटिएथ में आ रही है, ट्वेंटिएथ में आ रही है पेमेंट की, ये ड्यू डेट आपकी आई। ठीक है, अब 7311 ये कहता है कि ड्यू डेट से आपको 30 डेज में पे कर देना है, ड्यू डेट से 30 डेज में पे कर देना है। ठीक है, अब यहां पे आपने टैक्स सेल्फ असेस तो कर लिया था, सेल्फ असेस तो कर लिया था, समझ लो आपका टैक्स था 10,000 और आपने सेल्फ असेस कर लिया, ठीक है, 10,000, लेकिन not paid within due date, not paid within due date, आपने ड्यू डेट को नहीं दिया। ओके वेट, कोई सवाल मत पूछना। ओके, आपने ड्यू डेट को नहीं दिया, ठीक है, तो ऐसे सिचुएशन में 30 दिन आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं। अगर 30 दिन में भी नहीं दिया तो फिर 7311 कहता है आपको पेनल्टी जो लगेगी, जो मैंडेटरी पेनल्टी लग जाएगी, और वो है 10% ऑफ टैक्स और 10,000 which ever is higher.
10% ऑफ टैक्स और 10,000 विच एवर इज हायर, ये पेनल्टी लग जाएगी। पर इसमें क्लैरिफिकेशन आया हमारे सीबीआईसी का, और क्लैरिफिकेशन ने क्या कहा? क्लैरिफिकेशन ने ये कहा कि नहीं, जब अगर ये 30 डेज तो ठीक है, पर अगर नोटिस के पहले, यानी अगर बाद में शो कॉज नोटिस आई और शो कॉज नोटिस 30 डेज के बाद आई और नोटिस के पहले भी अगर पे हो जाता है, नोटिस के पहले भी पे हो जाता है, तो ये पेनल्टी नहीं लगेगी। हाँ, नोटिस इनिशिएट हो गई तो ही पेनल्टी लगेगी, क्यों ना 30 डेज क्रॉस हो जाए। इसलिए मैंने यहां दो पार्ट किए, दो पार्ट ऐसे किए कि GSTR 3B is filed with payment of tax interest after 30 days but before show cause notice. मतलब क्लैरिफिकेशन ने यह कहा कि स्ट्रिक्टली 30 दिन मत लो, ठीक है, 30 दिन से ज्यादा भी हुए तो चलेगा, पर अगर नोटिस के पहले 3B फाइल कर दिया और पेमेंट भी कर दिया तो वो केस में यहां पे आपके ऊपर कोई पेनल्टी नहीं लगाई जाएगी 73(11 की। लेकिन अगर प्रोसीडिंग सेक्शन 73 की इनिशिएट हो गई, इनिशिएट हो गई मतलब नोटिस आ गई, अगर नोटिस आ गई और तब तक आपने पेमेंट नहीं किया तो आपके ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। मतलब, मतलब सिंपल वर्ड में वो अब 30 दिन का रिलेवेंस नहीं बचा। अब ड्यू डेट के बाद आपने जो टैक्स खुद ही असेस किया है, मतलब वो नोटिस वगैरह से नहीं पता चला, आपका खुद का ही सेल्फ असेस टैक्स है, और वो सेल्फ असेस टैक्स नोटिस आने के पहले अगर आप देते हो तो आपको पेनल्टी नहीं लगेगी, क्यों ना 30 दिन क्रॉस हो जाए। लेकिन नोटिस इन्वोक हो गई 73 की और उसके बाद आप दे रहे हो, 3B फाइल कर रहे हो, तो फिर पेनल्टी लगाई जाएगी। नाउ अब इसमें सवाल क्या खड़ा हो गया भाई? सवाल ये हो गया कि वर्ड है self assess tax in accordance with the return, return. तो आप, अब ये बहुत सारे लोग यहां पूछने लगे और बहुत सारे स्टूडेंट भी मुझे पूछते थे कि sir self assess tax in return, in return ये जो है ये ड्यू रहेगा ही कैसे, क्योंकि हमारा रिटर्न, हमारा रिटर्न जो है सबमिट ही नहीं हो सकता जब तक हम पे नहीं करते हैं। अब आप कह रहे हो कि भाई मैं जो रिटर्न में रिटर्न दे रहा हूं उसमें पे-, पेंडिंग रह गया, मतलब सेल्फ असेस किया है मैंने, रिटर्न भी बताया है, रिटर्न फर्निश भी कर रहा हूं और प-, प-, पेमेंट रह गया, ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता है। ध्यान सुनिएगा, ऐसा तो नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि बिना पेमेंट का रिटर्न ही सबमिट नहीं होता है। तो यहां पे अगर लॉ ये कहता है कि सेल्फ असेस टैक्स, ध्यान सुनो, self assess tax in accordance with return furnish, एक वर्ड पे ध्यान होगा, रिटर्न फर्निश। तो सर ये रिटर्न फर्निश कैसे हो गया बिना, बिना, अ, टैक्स पे किए? आउटस्टैंडिंग तो रहेगा ही नहीं, क्योंकि रिटर्न फर्निश हो रहा है मतलब ये आपका टैक्स ऑलरेडी पे हो रहा है। तो गवर्नमेंट को भी ये मिस्टेक समझ में आई और गवर्नमेंट ने इसके लिए अब ये अमेंडमेंट है, ओके, ये अमेंडमेंट अगर आप देखोगे तो गवर्नमेंट ने इसके लिए एक एक्सप्लेनेशन डाला और गवर्नमेंट ने कहा self assessed tax shall include tax payable in respect of details of outward supplies furnished in 37, that is GSTR 1, लिख दो वहां पे GSTR 1 and not in, uh, section 39 यानी GSTR 3B। In short government जो यहाँ पे सेल्फ असेस टैक्स कह रही है वो सेल्फ असेस टैक्स का मतलब जो आपने GSTR 1 में बताया, इसलिए मैंने मेरे चार्ट में पहले से GSTR 1 word use कर लिया। ओके, कि जो देखो मैंने पहले से GSTR 1 word use कर लिया, मतलब क्या, उन्होंने जस्ट एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन डाल के क्लैरिफिकेशन दिया कि जो आपने, आई रिपीट, जो आपने GSTR 1 में, GSTR 1 में टैक्स असेस करके बताया है और वो 3B में नहीं पे किया क्योंकि आपने 3B सबमिट ही नहीं किया, तो फिर, तो फिर ये पेनल्टीज और वगैरह लग सकती है अगर नोटिस आ गई तो, अगर नोटिस आ गई तो। तो इन शॉर्ट पूरे डिस्कशन में, ये सारे पूरे डिस्कशन में बात 73(11 की हो या बात यहाँ पे सेक्शन 75(12 की हो, जहां सेल्फ असेस टैक्स का है, मतलब जो आपने GSTR 1 में, आई रिपीट GSTR 1 में यहाँ पे असेस किया है उसकी बात कर रहे हैं और वो आउटस्टैंडिंग रह गया। बेटा ये समझा कि नहीं समझा, जो भी मेरे से कनेक्टेड है प्लीज बताओ, ये समझा है नहीं समझा? और उन्होंने नीचे उसका एक्सप्लेनेशन दिया है, ये आप पढ़ लेना, जो डिस्कशन मैंने दिया है ये आप पढ़ लेना। ओके, सेल्फ असेस टैक्स मतलब जो वो GSTR 1 की बात कर रहे हैं वो एक्सप्लेनेशन है और उसका एक बैकग्राउंड हिस्ट्री मैंने यहाँ दिया है। ओके, तो ये आपने पढ़ा, प्लीज बताओ बेटा समझाया नहीं समझा यहाँ पे। नेक्स्ट अगेन एक इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट हुई है और ये भी आपको अच्छे से पढ़ के जाना है। Provisional attachment of property, section 83(1 में, सेक्शन 83(1 में प्रोविजनल अटैचमेंट ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, इसमें क्या अमेंडमेंट हुई है बताता हूं। पुरानी प्रोविजन ये कहती है where during the pendency of any proceeding under base judgment 62 का बेस जजमेंट चल रहा है और प्रोसीडिंग चालू है, 63 का बेस जजमेंट चल रहा है अनरजिस्टर्ड पर्सन का, समरी असेसमेंट 64, 67 या 73, 74 की केस होगी और ये प्रोसीडिंग में ड्यूरिंग दिस प्रोसीडिंग अगर कमिश्नर को ऐसा लगता है कि to protect the interest of revenue उस बंदे की प्रॉपर्टी प्रोविजनली अटैच होनी चाहिए, तो ऐसे केस में यहां पे वो प्रोविजनल अटैचमेंट कर सकते हैं। लेकिन अब ये सबसेक्शन 1 पूरा अमेंड कर दिया है और उन्होंने क्या कर दिया देखो, After the initiation of any proceeding, I repeat, after the initiation of any proceeding under chapter 12, that is assessment. अब असेसमेंट में सारे सेक्शन आ गए, 62, 63, 64, 65, जो भी, यानी चैप्टर स्कोप बहुत बढ़ा दिया उन्होंने। असेसमेंट ये चैप्टर का कोई भी, फिर सेक्शन 62, 63, 64 कोई भी प्रोसीडिंग चालू हो और प्रोसीडिंग चालू है, डिमांड और रिकवरी, डिमांड और रिकवरी मतलब 73, 74 वो तो कवर किया है, उसकी भी यानी डिमांड और रिकवरी के चैप्टर में जो भी सेक्शंस हो गए, किसी की भी प्रोसीडिंग चा, चालू हो, या अब उन्होंने ऐड कर दिया इंस्पेक्शन, सर्च और seizure, I repeat inspection, search और सीजर वो भी ऐड कर दिया है, ये अमेंडमेंट है। उस चैप्टर के तहत कोई भी प्रोसीडिंग चालू होगी, ठीक है, फिर वो यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन, इंस्पेक्शन वगैरह की प्रोसीडिंग चालू होगी, और ड्यूरिंग दिस प्रोसीडिंग अगर ऑफिसर को डाउट है कि भाई गवर्नमेंट के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना जरूरी नहीं है तो बंदा भाग जाएगा, तो वो प्रॉपर्टी प्रोविजनली अटैच कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पे अब उन्होंने डायरेक्ट चैप्टर के नाम दे दिया, अब सेक्शन में नहीं, डायरेक्ट चैप्टर के नाम, यानी स्कोप बहुत बढ़ा दिया है। The commissioner is of opinion that for the purpose of protecting the interest of the government revenue, it is necessary so to do. It may by order in writing attach provisionally any property including bank accounts को बढ़ा दिया, including bank account belonging to taxable person or any person specified under section 122 1A in such a manner as must be prescribed. Okay, section 122 uh, 1A, okay, वो अगर आप आगे चैप्टर में पढ़ेंगे ऑफेंस एंड प्रोसिक्यूशंस में, तो जिन्होंने यहाँ हेल्प किया या हम, हमारे जैसे प्रोफेशनल्स ये टैक्स छुपाने के लिए, हमारे जैसे प्रोफेशनल टैक्स छुपाने के लिए भी अगर हेल्प करते हैं तो उनके अगेंस्ट में भी एक्शन हो सकती है। ये 122 1A था। तो यहाँ अब 122 1A के पर्सन हो या कोई भी पर्सन हो, अगर उनके अगेंस्ट में प्रोसीडिंग इनिशिएट हुई है, फिर इंस्पेक्शन की हो, सर्च की हो, सीजर की हो, अरेस्ट की हो, जो मेन अमेंडमेंट है इस बार की, असेसमेंट की हो, डिमांड और रिकवरी की कोई भी प्रोसीडिंग हो और उनकी प्रोविजनली कोई प्रॉपर्टी अटैच करना हो तो हम प्रोविजनली प्रॉपर्टी अटैच कर सकते हैं। तो ये चेंज आपको करना है सेक्शन 83 सबसेक्शन 1 में, ठीक है। चलो, और साथ साथ में रूल में मतलब उसकी जो अटैचमेंट की जो यहाँ पे प्रोविजंस दी है, ओके, तो वो ये तो प्रोविजंस आपको पढ़ना है, सिर्फ एक अमेंडमेंट हुई है, वो 7 दिन का नोटिस का टाइम उन्होंने एनी टाइम कर दिया है। ओके, प्रोविजनल अटैचमेंट में जो प्रोसीजर है तो पहले 7 दिन का टाइम था, अब उन्होंने एनी टाइम ये वर्ड डाल दिया है, ठीक है।
देखो, any person और प्रॉपर्टी इज अटैच, जिसकी भी प्रॉपर्टी अटैच होगी, okay, any time of the attachment file an objection to the effect that property attached was or is not liable to attachment, and commissioner may after afford giving an opportunity of being heard release the property. हाँ, तो मतलब यहाँ पे ऑब्जेक्शन का जो, अ, टाइम है, पहले 7 डेज था, अब उन्होंने एनी टाइम कर दिया है। अ, जिसकी भी प्रॉपर्टी अटैच हो रही है अगर उसको कोई ऑब्जेक्शन लेना हो तो, ठीक है, डन। तो ये एक रूल में 159 इस रूल में अमेंडमेंट हुई है। चलिए।